नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN SAMMAAN के मंच पे। हम लोग यहाँ पे UPPCS Prelims 2023 के लिए टेस्ट सीरीज देख रहे थे और इस क्रम में हम लोग सबसे पहले यहाँ पे दृष्टि आईएएस का टेस्ट सीरीज देख रहे थे। यहाँ पे हम लोग टोटल जो है 10 टेस्ट कंप्लीट कर लिए हैं। इसमें आपको सेक्शनल टेस्ट यानी सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी यहाँ पे हम लोग कवर किए हैं, चाहे पॉलिटी हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, इकोनॉमिक्स हो या उत्तर प्रदेश स्पेशल, और साथ साथ हम लोग फुल लेंथ टेस्ट भी यहाँ पे देखे हुए हैं और सी सेट का भी हम लोग एक पेपर यहाँ पे किए थे। तो 10 टेस्ट यहाँ पे कंप्लीट है, थोड़ा सा यहाँ पे टेस्ट बचा हुआ है, ये आपको करा दिया जाएगा। दूसरा, इसके पैरेलल में हम लोग यहाँ पे संस्कृति आई से टेस्ट स्टार्ट किए हैं और इस क्रम में देखें हम लोग तो यहाँ पे 3 टेस्ट कंप्लीट हो गया है। टेस्ट नंबर 1 इसका, टेस्ट नंबर 2 और टेस्ट नंबर 3। 1 जो था आपका ये बिल्कुल फुल लेंथ का सिलेबस का था, तो ये हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं। सेकंड आपको यहाँ पे हिस्ट्री और करंट अफेयर से रिलेटेड था। हिस्ट्री में भी ये आपको मेडाइवल हिस्ट्री और ancient history plus current affair. अब देखिए यहाँ पे मॉडर्न हिस्ट्री जो है इसमें शामिल नहीं किया गया था। आज जो हम टेस्ट देखेंगे तो ये आपको हिस्ट्री में ही आपको मॉडर्न हिस्ट्री और प्लस जो है करंट अफेयर, इसी पे बेस्ड है ये। आप सभी को पता ही है कि उत्तर प्रदेश स्पेशल में जो है चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, मॉडर्न हिस्ट्री का वेटेज जो है एनिशियंट और मेडाइवल के रिस्पेक्ट में अधिक ही होता है, तो इसे बिल्कुल ध्यान से देंगे। तो आज टेस्ट नंबर 3 आपको बेस्ट रहेगा, modern history plus Uttar Pradesh special कुछ क्वेश्चन होंगे, एक आध क्वेश्चन, और मेनली जो आपको करंट अफेयर होगा। जो लोग भी ये सब वीडियो नहीं देखे हैं वो जाके जो है वीडियो देख लेंगे। इसके लिए आप दो काम कर सकते हैं, या तो चैनल पे जाएंगे आप प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट में जाके वहाँ से आप वीडियो देख सकते हैं, बिल्कुल सीक्वेंस में है। UPPCS Prelims 2023 के नाम से एक आपका वहाँ पे आपको दिखेगा, वहाँ पे आप देख जाके देख सकते हैं। इसके अलावा दूसरा काम आप कर सकते हैं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक सारे का प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ भी जाके देख सकते हैं। जो लोग चाहते हैं एनसीईआरटी क्लास 6 हिस्ट्री का जो है एमसीक्यू लगाना, तो जाके है प्लेलिस्ट में वो भी देख सकते हैं, और मैं यहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप लोग बिल्कुल सीक्वेंस में लेक्चर देखते रहें। हम लोग जो है टारगेट किए हैं कि हम लोग मैक्सिमम टेस्ट सीरीज यहाँ पे करेंगे। इसके अलावा मैं पिछले दिन आपसे पूछा था तो आप लोगों का फीडबैक भी आया था, कुछ लोगों का कमेंट था कि जीएस वर्ल्ड का भी टेस्ट सीरीज कराया जाए और ध्येय आईएएस का, ठीक है। तो हमारा प्रयास रहेगा, हमारा पूरा कोशिश रहेगा कि पैरेलल में अब देखिए, अब संस्कृति आईएएस का आज चौथा टेस्ट हम लोग कर रहे हैं, एक आध टेस्ट इसका और करेंगे, तो अभी इसका 6-7 टेस्ट ही अवेलेबल है अभी तक। अपडेट बात करें तो हम लोग ध्येय आईएएस और जीएस वर्ल्ड ये भी दोनों हम लोग करेंगे, ठीक है। तो हम लोग टेस्ट सीरीज जो है जितना प्रैक्टिस कर सकते हैं उतना हम लोग मैक्सिमम करके जाएंगे। देखिए किसी एग्जाम में जाने से पहले आप सभी को पता ही है कि टेस्ट सीरीज का कितना इंपॉर्टेंट रोल जो है होता है। तो यहाँ पे हम लोग कोशिश करेंगे मैक्सिमम टेस्ट सीरीज देखने का। इसके अलावा यदि कोई भी मटेरियल होगा जो आपके लिए उपयुक्त होगा तो हम जरूर डिस्कस करेंगे। और एक आप सभी के लिए, चूँकि आपको पता है कि करंट अफेयर का रोल जो है आपके एग्जाम में कितना अधिक है, ये UPPCS की ही बात नहीं है, आप किसी भी स्टेट पीसीएस को दें या आप UPSC लिख रहे हैं, करंट अफेयर आजकल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। और UPPCS में देखेंगे तो UP SPECIAL भी करंट अफेयर आपको खूब पूछे जाते हैं। तो उसको लेके जो है आपको नेक्स्ट डे से एक शाम को जो है आपको डेली वीडियो मिल जाएगा, जो UP SPECIAL जो है मंथली वाइज आपको क्या करंट अफेयर बन सकता है वो सारा कुछ डिस्कस किया जाएगा कि मंथली वाइज जो है क्या क्या स्पेशल करंट अफेयर है वहाँ पे आपको बताया जाएगा। तो बिल्कुल आप धैर्य बना के चैनल पर रहें, अधिक से अधिक बच्चों में जो है चैनल को शेयर करें और चैनल को जो है सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। जो भी पढ़ने वाले बच्चे हैं उनमें शेयर जरूर करेंगे और सब्सक्राइब इसलिए करेंगे ताकि जैसे ही यहाँ पे वीडियो अपलोड हो तो आपको जो है नोटिफिकेशन उसका मिल जाए। ये वीडियो सारा जो है आपके एग्जाम में काफ़ी जो है अहम भूमिका निभाने वाला है, ठीक है। तो पढ़ने वाले बच्चों में जो है चैनल को जो है शेयर जरूर करेंगे। यदि आपका कोई फीडबैक या कमेंट होता है तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखेंगे, सारे लोग को जो है कमेंट को पढ़ा जाता है। अच्छा, इसका पीडीएफ जो है मैं पहले ही बता चुका हूँ, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें, वहाँ पर मिलेगा। जहाँ तक आंसर शीट की बात है, मैं आपको बोला था पिछले लेक्चर में, एक या दो दिन और मेरे को टाइम दीजिए आप लोग, मैं वह आंसर शीट भी वहाँ पर आपको प्रोवाइड कर दूंगा। इसके बाद आपको अपडेट जो जो टेस्ट डलते रहेगा उसका आंसर शीट आपको मिलते रहेगा। और इसके अलावा यदि आपको कोई भी मटेरियल चाहिए जो आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा तो आपको वो मटेरियल जो है प्रोवाइड कराने का, ठीक है। जो भी आप कंटेंट वगैरह चाहते हैं, मेरे से जितना बन पाएगा मैं आपके लिए करूंगा, ठीक है। चलिए, तो आज का जो है टेस्ट अपना modern history plus current affair पे बेस है, इसको देखते हैं। तो मेरे साथ साथ पैरेलली में आप लोग जो है क्वेश्चन को लगाते रहेंगे, ठीक है। टेस्ट को बिल्कुल जेन्युइन और वैलिड तरीके से दें, ठीक है, एनर्जेटिक होकर दें, एक एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें और उत्तर करने का प्रश्न कर प्रयत्न करें। मैं यहाँ पे आपको टाइम देता हूँ कि आप थोड़ा सा क्या कर सकते हैं, टाइम लेके और अपना क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। जिनको लेक्चर स्लो लगेगा वो वीडियो को फास्ट करके सुन सकते हैं। मैं जैसे आपको बताया हूँ कि जल्द ही यहाँ पे बिल्कुल जीरो लेवल से सब्जेक्ट वाइज जो है हर एक सब्जेक्ट को स्टार्ट किया जाएगा। चाहे आप कोई एग्जाम लिखने वाले हों, UPSC लिखने वाले हैं, कोई स्टेट पीसीएस लिखने वाले हैं, तो आपके लिए बिल्कुल जीरो लेवल से सब्जेक्ट वाइज स्टार्ट किया जाएगा। जस्ट जल्द ही मैं उसको अनाउंस करूंगा, तो आप चैनल पे जो है सारे लोग बने रहेंगे और अधिक से अधिक लोग में शेयर जरूर करेंगे ताकि हमारा भी मनोबल बना रहे। क्योंकि मेरा जो टारगेट है कि अधिक से अधिक बच्चों को जो है क्वालिटी एजुकेशन मिल पाए, वो हमारा टारगेट फुलफिल हो जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में संपन्न इलाहाबाद की संधि में सम्मिलित था। देखिए इलाहाबाद की संधि आप सभी को पता ही है, बक्सर लड़ाई हुआ सत्रह सौ चौंसठ में, ठीक है। उसके बाद इलाहाबाद की संधि हुई और उस संधि में आप सभी को पता है दो बार संधि हुई। तो बताना है, देखिए पहला ऑप्शन क्या है, कंपनी को जो है बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हो गई। दूसरा है नवाब को प्रतिरक्षा, न्यायालय और कानून व्यवस्था का दायित्व दिया गया।
और तीसरा है मुगल बादशाह ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब जो है स्वीकार किया। ठीक है, मुगल बादशाह ने। अब बताना है आपको कौन सा इसमें सही है। ठीक है, आंसर करेंगे इसका। देखिए बात किसकी हो रही है, सत्रह सौ पैंसठ इलाहाबाद संधि। ठीक है, तो एक यहाँ पे आपको ध्यान देंगे तो एक बारह अगस्त को और सोलह अगस्त को जो है संधि हुई, और जो दूसरी संधि हुई थी इसका, और इसी में बात क्या किया गया था आपको, देखिए बंगाल, बिहार और उड़ीसा की जो है दीवानी की बात कब हुई थी, ये संधि किससे हुई थी आप सभी को पता होगा। ये भी ध्यान रखेंगे कि किसके किसके बीच संधि हुई थी। ठीक है, तो एक तरफ जो है आपको शाह आलम द्वितीय थे, ये बारह अगस्त को फरमान दिया गया कि बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी जो है इनको दे दी जाएगी। किसको? अंग्रेजों को, कंपनी को, ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो ये बात सही है। दूसरा, नवाब को जो है प्रतिरक्षा, न्यायालय, कानून व्यवस्था का दायित्व का बात किया गया, ये भी सही है। और मुगल बादशाह ने मीर जाफर को बंगाल का जो है नवाब स्वीकार किया। तो इस समय तक देखेंगे तो मीर जाफर का तो मृत्यु हो गया था, तो ये स्टेटमेंट आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे तीसरा गलत हो जाएगा, एक दो दोनों सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए अगला है क्वेश्चन नंबर देखेंगे दो। अच्छा, क्वेश्चन नंबर एक देख सकते हैं आप अंग्रेजी में, ठीक है, ऐसे यहाँ पे पीडीएफ आपको मिलता है, देख लेंगे। दूसरा स्टेटमेंट देखिए, पहला क्या था, the company got the civil rights of Bengal, Bihar and Orissa. Nawab Nawab was given the responsibility of defence, law and the order of court. ठीक है, यही स्टेटमेंट था। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में गठित पहला आधुनिक मजदूर संघ संगठन था? देखिए, मजदूरों के लिए पहला संगठन आपसे पूछा जा रहा है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, रिपीटेड है। ठीक है, सही उत्तर इसका क्या होगा, मद्रास मजदूर संघ। यही मजदूरों के लिए पहली संगठन बनी थी। ठीक है, मजदूरों के लिए प्रथम जो है संगठन कब बनी थी, तो ये बनी थी आपको, ये कब बनी थी ये भी आप बात याद रखेंगे, अठारह सौ निन्यानवे में बनी थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और उसके बाद आगे चल के देखेंगे तो मजदूरों के लिए जो है संघ बनते रही। ठीक है, तो यहाँ पे जो है पहली संगठन मद्रास मजदूर संघ ही थी। ठीक है, आगे देखें, निम्नलिखित में से किस शासक की सेना को एशिया की दूसरी कुशल और योग्य सेना के रूप में जाना जाता है? ठीक है, किस शासक की सेना को एशिया की दूसरी कुशल और योग्य जो है सेना के रूप में जाना जाता था, यही आपसे पूछा जा रहा है। देखिए, तो ये कौन थे? ये थे आपको राणा जो है राजा रंजीत सिंह थे, राजा रंजीत सिंह। ये जो है अपना सेना काफ़ी, आप इनके सैनिक में आप देखेंगे तो यूरोपियन के तर्ज पे भी यहाँ पे जो है सैनिक को शामिल किया गया था। तो इनके सेना में जो है काफ़ी ताकतवर साहसी सैनिक थे, कुशल जो है ये प्रशासक थे, कूटनीतिज्ञ भी थे, तो अपना सेना जो है काफ़ी अच्छा व्यवस्थित किए थे।
चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार आपसे पूछा जा रहा है। देखिए क्या पूछा रहा है, सती प्रथा के बारे में आपको बताना है कौन सा सही है। आसान सा क्वेश्चन है आपके लिए। देखिए ये मॉडर्न हिस्ट्री आप लोग तो अभी तक बहुत बार पढ़ लिए होंगे, जो भी पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं। जो नए यदि पढ़ रहे होंगे तो उनके लिए थोड़ा सा एक आध क्वेश्चन डिफिकल्ट होगा, बाकी आपके लिए बिल्कुल आसान होगा। तो क्वेश्चन को बिल्कुल आप अटेम्प्ट करते रहेंगे। सती प्रथा के बारे में बताना है, यह प्रथा संपूर्ण भारत में प्रचलित थी। दूसरा, मराठों ने इस प्रथा का प्रश्रय नहीं दिया। इसका उन्मूलन अठारह सौ उनतीस में सत्रह जो है अधिनियम के तहत, नियम के तहत किया गया। बताना है कौन सा सही है। देखिए पहला यहाँ पे आपको स्टेटमेंट क्या दिया है कि यह प्रथा जो है संपूर्ण भारत में प्रचलित थी, तो ये आपको क्या है, गलत है। संपूर्ण भारत में सती प्रथा नहीं थी। आपको आप देखेंगे तो अधिकतर देखने को क्या राजपूताना, बंगाल और उत्तरी भारत में हिस्से में देखने को मिलता है, पूरे भारत में नहीं था। तो पहला गलत हो गया। दूसरा, मराठों ने इस प्रथा का प्रश्रय नहीं दिया था, मराठों में जो है इस प्रथा को बढ़ावा नहीं दिया गया था, तो ये भी बात जो है क्या है, सही है। पहला जो है आपका गलत हो गया। इसका उन्मूलन अठारह सौ उनतीस में सत्रहवें नियम के तहत किया गया, तो ये आपको पता ही होगा कि विलियम बेंटिंक के समय में सती प्रथा का उन्मूलन किया गया अठारह सौ उनतीस में, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट सही हो गया, तो दो तीन सही हुआ तो ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखें, क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र का संपादन राजा राम मोहन राय द्वारा नहीं किया गया? ठीक है, इनके बारे में हम लोग ऑलरेडी क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, तो वहाँ पे मैं डिस्कस भी किया था एक्स्ट्रा फैक्ट। यहाँ पे पूछा गया है किसका संपादन नहीं किया गया इनके द्वारा, तो देखिए ध्यान देंगे यहाँ पे संवाद कौमुदी इन्हीं का था, मिरातुल अखबार हम लोग एक क्वेश्चन किए भी थे, इन्हीं का था, बंगदूत। यहाँ पे सोम प्रकाश जो है, ये सोम प्रकाश क्या था, राजा राम मोहन राय का नहीं था, यही आपसे कुछ पूछा गया था। तो सोम प्रकाश जो है था किसका आखिर, तो ये आपको द्वारकानाथ विद्याभूषण का एक साप्ताहिक समाचार पत्र था ये, ठीक है। तो ये भी बात आप याद रखेंगे, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। आगे देखें, कंपनी एवं बंगाल के नवाब के मध्य संघर्ष का प्रमुख कारण दस्तक निम्नलिखित में से क्या था? देखिए दस्तक के बारे में पूछा जा रहा है कि दस्तक आखिर क्या था, और ये संघर्ष का कारण भी बना था बंगाल के नवाब, ठीक है, और कंपनी के बीच। तो आखिर ये दस्तक था क्या, यही पूछा जा रहा है। देखिए कंपनी द्वारा नवाब को दिया जाने वाला राजस्व, कंपनी के कर मुक्त व्यापार का परमिट, नवाब द्वारा कंपनी को प्रदत्त फैक्ट्री निर्माण का अनुमति पत्र और कंपनी को प्राप्त चटगांव बंदरगाह का प्रयोग का अधिकार। देखिए दस्तक क्या था, जो कंपनी थी East India Company, East India Company के कर मुक्त व्यापार का एक परमिट था, इसी को क्या बोलते थे, दस्तक। और इस दस्तक का जो है अंग्रेज अंग्रेज लोग क्या किए थे, गलत फायदा उठाना शुरू कर दिए थे, और इसी की वजह से जो है यहाँ पे आपको सिराजुद्दौला से इनका भिड़ंत हो गया था, ठीक है। तो दस्तक क्या था, कंपनी के करमुक्त व्यापार का परमिट था। आगे देखें, एक तरफ कांग्रेस का अधिवेशन है, एक तरफ अध्यक्ष है। ये क्वेश्चन बहुत रिपीटेड है, बहुत बार पूछा जाता है।
तो यहाँ पे बताना है कितने युग्म आपको सही सुमेलित हैं। ठीक है, पहला ध्यान देंगे काकीनाडा अधिवेशन 1923 का। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है तो ये मौलाना मोहम्मद अली थे, ये बिल्कुल सही है। ठीक है, 1923 में। कानपुर अधिवेशन 1925, ठीक है, इसमें दिया है आपको एनी बेसेंट। देखिए कानपुर अधिवेशन जो 1925 था इसमें एनी बेसेंट नहीं थी, सरोजनी नायडू थी। ठीक है, सरोजनी नायडू थी, तो ये तो गलत हो गया। लाहौर का अधिवेशन 1929, ठीक है, यहाँ पे क्या दिया है, वल्लभ भाई पटेल, और उन्नीस सौ उन्नीस उनतीस तो बहुत ही फेमस है, जवाहरलाल नेहरू थे। ठीक है, तो यहाँ पे ये भी गलत हो गया। हरिपुरा अधिवेशन 1938, जो नेताजी थे सुभाष चंद्र बोस थे, ये सही है। ठीक है, तो इस तरह से आपका यहाँ पे दो पेयर ही सही हो रहा है, तो क्या हो जाएगा, केवल दो युग्म। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8, निम्नलिखित में से किसे भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता था? काफ़ी आसान क्वेश्चन है। देखिए वास्तविक संस्थापक ऐसे तो भारत में आने वाले पहले पुर्तगाली कौन थे? आपको वास्को डी गामा थे, 20 मई जो है चौदह सौ अंठानवे को आए थे। इसके बाद जो है देखेंगे तो भारत में जो है प्रथम पुर्तगाली गवर्नर कौन था? तो फ्रांसीसी डी अल्मीडा थे, लेकिन इनको वास्तविक संस्थापक नहीं माना जाता है। ठीक है, किसको माना जाता है? अल्बुकर्क को, फ्रांसीसी सॉरी अल्फांसो डी अल्बुकर्क, इन्हीं को माना जाता है। ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए अल्बुकर्क के समय जो है आपको पुर्तगाली साम्राज्य जो है इसका विस्तार काफ़ी अधिक हुआ। अल्बुकर्क के समय ही 1510 में क्या हुआ, गोवा को जीता गया था। ठीक है, 1510 में बीजापुर के सुल्तान से गोवा में कब्जा में लिया गया था, और पुर्तगाली जो है इस समय साम्राज्य का काफ़ी ज़्यादा विस्तार देखने को मिला। तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अच्छा, पहला पुर्तगाली गवर्नर पूछे तो ध्यान रखेंगे फ्रांसीसी डी अल्मीडा 1505 में, और यही जो है आपको ब्लू वाटर पॉलिसी लेके आए थे, ये भी बात आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखें, कलकत्ता मदरसा एवं संस्कृत कॉलेज बनारस को निम्नलिखित में से किसे स्वयं क्षरण हेतु अंधकार के मंदिर कहा जाता था? तो किसे, किसने कहा था ये कि स्वयं क्षरण हेतु जो है अंधकार के मंदिर है? देखिए क्वेश्चन नंबर 9 क्या पूछा जा रहा है। देखिए, Who among the following called the Calcutta Madrasa and the Sanskrit College Banaras as the temples of self-eroding darkness? ठीक है, किसके द्वारा कहा गया था? ठीक है, आंसर करते रहेंगे, इसका सही उत्तर हो जाएगा टीबी मैकाले। टीबी मैकाले के द्वारा ये आपको कहा गया था। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। महात्मा गांधी द्वारा लॉर्ड इरविन के समक्ष जो है प्रस्तुत 11 सूत्री मांगों में निम्नलिखित में से कौन सी शामिल नहीं थी? ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आजकल खूब पूछे जा रहे हैं। अब देखिए आपको पता होगा कि उन्नीस सौ तीस चौंतीस के मध्य क्या हुआ था, अंग्रेजों और जो है महात्मा गांधी यानी इरविन, लॉर्ड इरविन और महात्मा गांधी से बातचीत हुआ था। और इसी बातचीत में जो है गांधी जो जी द्वारा बहुत सारी मांगे रखी गई थी, ग्यारह सूत्री मांगे। इनमें पूछ रहा है कि कौन शामिल था, ठीक है, यही पूछा जा रहा है। पहला देखें यहाँ पे, राजनीतिक कैदियों की रिहाई, ये सही था। पूर्ण शराबबंदी, ये भी था। सेना में व्यय में पचास प्रतिशत की कटौती, ये भी सही था। नमक के कर की समाप्ति, आत्मरक्षा हेतु हथियार रखने की अनुमति, तो ये सारा जो गांधी जी के द्वारा मांग रखा गया था, ठीक है। ये खैर मांग पूरा नहीं हुआ था, बट ये सारा कुछ रखा गया था। तो मादक द्रव्य के बारे में भी सेना में खर्चा कर, सिविल जो है प्रशासन पे खर्च में पचास परसेंट की कमी की भी बात की गई थी, ठीक है। सीआईडी में भी परिवर्तन की बात की गई थी। इसके अलावा आपको तटीय संचार पे भारतीयों के लिए आरक्षण दिया जाए, ये भी बोला गया था। भूमि कर में पचास परसेंट की कमी की बात की गई थी। तो ये सब बातें थी। तो यहाँ पे सारी बातें शामिल है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा, ठीक है। और गांधी जी इसका इकतालीस दिन तक इंतजार किए थे, मांग पूरा हुआ नहीं। प्रतिक्रिया में क्या हुआ, दांडी मार्च, बारह मार्च को जो है दांडी मार्च आपको स्टार्ट किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस हो गया, ग्यारह देखते हैं। देखिए, राजस्व प्रशासन से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा सुधार मुर्शिद कुली खां द्वारा नहीं किया गया? ठीक है, देखिए मुर्शिद कुली खां के द्वारा आपको राजस्व सुधार कौन सा नहीं किया गया, यही पूछा जा रहा है। ठीक है, प्रशासन में निम्नलिखित में से कौन सा सुधार प्रशासन के टर्म में पूछा जा रहा है, कौन सा सुधार नहीं किया गया। ध्यान देंगे, पहला है यहाँ पे खालसा भूमि का विस्तार, तो खालसा भूमि का विस्तार इनके समय किया गया था। ठीक है, इसके बाद ध्यान देंगे इजारा व्यवस्था का शुरुआत, ये भी किया गया था। कर वसूली में रियायत और है अनुभवहीन ठेकेदारों की नियुक्ति, तो अनुभवहीन ठेकेदारों की नियुक्ति की गई थी, लेकिन एक कर वसूली में रियायत नहीं दिया गया था। ठीक है, तो ये बात क्या हो गया यहाँ पे, गलत हो गया, तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एका आंदोलन जो उत्तर प्रदेश के कई जिलों में चलता रहा, निम्नलिखित में से किसने नेतृत्व प्रदान किया एका आंदोलन को? ये काफ़ी फेमस है, क्वेश्चन अभी तक पूछा जा चुका है। देखिए, तो बाबा रामचंद्र जो है एका आंदोलन को जो है नेतृत्व किए थे। और उत्तर प्रदेश में देखेंगे आप तो जो हरदोई बहराइच वाला क्षेत्र है, सीतापुर जिला, ये लगान में यहाँ पे वृद्धि किया गया था और इसी के लेके किसानों का ये क्या था, एक आंदोलन था। ठीक है, अच्छा, इस आंदोलन में ये आपको बाबा रामचंद्र तो थे ही, ठीक है, लेकिन और लोग भी इनसे जुड़े हुए थे, जैसे मदारी पासा और सहदेव। ठीक है, आगे देखिए, लेकिन यहाँ पे पूछा था कि नेतृत्व प्रदान किए थे, तो ये आपको यही हो जाएंगे। ठीक है, अच्छा, इसका नेतृत्व प्रदान कौन किया था ये पूछा है।
एका आंदोलन का नेतृत्व जो है प्रदान कौन किया था? तो नेतृत्व इसका प्रदान किए थे आपको ये मदारी पासा इसको नेतृत्व दिए थे, ठीक है। अब सही करेक्ट कर लीजिएगा, ये बी ऑप्शन होगा। मदारी पासा सहदेव इससे जुड़े हुए थे, सहदेव तो यहाँ पे है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ये कथन दिया है और एक कारण दिया है। सवाई राजा जय सिंह ने आधुनिक उपकरणों से सुसज्जित पर्यवेक्षशालाओं का निर्माण करवाया था। वो एक महान खगोल शास्त्री थे, ठीक है। कौन सा सही है? देखिए पहला स्टेटमेंट क्या है, सवाई राजा सिंह जो है आधुनिक उपकरणों से सुसज्जित पर्यवेक्षणशालाओं का निर्माण करवाए थे, ये बात सही है। और वे एक महान खगोल शास्त्री भी थे, ये भी सही है। तो दोनों सही है। देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह देख सकते हैं क्या पूछा जा रहा है। देखिए स्टेटमेंट बताना है और रीजन है। यहाँ पे देखिए सवाई राजा जो Jai Singh had built and the observatory equipped the modern types of equipment, ठीक है। He was great जो है एस्ट्रोनर। तो दोनों ये सही हो गया स्टेटमेंट, तो यहाँ पे ये आर दोनों सही हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से कौन वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में गठित कृषक प्रजा पार्टी से संबंधित नहीं था? देखिए कृषक जो प्रजा पार्टी बनी थी उससे संबंधित कौन नहीं था, ये आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पे देखिए मुजफ्फर अहमद है, ठीक है, अकरम खां है, फजुल लुल हक है और अब्दुल रहीम खान है। तो देखिए अकरम हक, अब्दुल रहीम खान और फजलुल हक ये तो इससे जुड़े हुए थे। कौन नहीं जुड़ा हुआ था यहाँ पे आपको मुजफ्फर अहमद, ठीक है, ये आपको साम्यवादी आंदोलन से जुड़े हुए थे। तो आपका सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखें अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय शिक्षा के प्रसार के लिए एक लाख रुपए प्रतिवर्ष दिए जाने का प्रावधान किया गया था? आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है। भारत में जो है अंग्रेजों को द्वारा शिक्षा में जो है खर्च करने के लिए एक लाख का प्रावधान जो है प्रतिवर्ष कब किया गया था, किस अधिनियम में किया गया था? ये आपको चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह, ठीक है, चार्टर अधिनियम आर अठारह सौ तेरह में बात किया गया था। और यहीं पे देखेंगे तो कंपनी का जो है भारतीय व्यापार का एकाधिकार भी समाप्त करने का बात किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह देखें। हाँ, निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह को लंपट मूर्ख भी कहा जाता था? ठीक है, आसान सा क्वेश्चन है, किसको कहा जाता था? जहांदार शाह को। आप देखेंगे तो बहादुर शाह का जो मृत्यु हो जाता है, सबसे पहले औरंगजेब सत्रह सौ सात में जाते हैं, उसके बाद बहादुर शाह आते हैं, ठीक है, और ये सत्रह सौ बारह तक रहते हैं, उसके बाद इनका मृत्यु हो जाता है और आ जाते हैं कौन? जहांदार शाह, ठीक है। तो जहांदार शाह को काफ़ी संघर्ष के बाद ये गद्दी पे बैठते हैं जुल्फिकार खां की मदद से, और इन्हीं को जो है इरादत खां द्वारा लंपट मूर्ख जो है उपाधि दिया गया था, क्योंकि इनकी कार्यशैली जो है अच्छी नहीं थी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जागीरदारी का अंधाधुंध बंटवारा चल रहा था उस समय। चलिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। आगे देखें, स्थापना के आधार पर निम्नलिखित संगठनों को अवरोही क्रम में आपको व्यवस्थित करना है। किसके स्थापना के आधार पर? देखिए अब यदि इसमें आपको याद है एक आध तो आप यहाँ पे आंसर कर सकते हैं। बात हो रही है स्थापना की, तो सबसे पहले इंडियन एसोसिएशन देखिए यहाँ पे दिख रहा है, ये कब बना था? तो ये बना था आपको जुलाई 1876 को, ठीक है, कलकत्ता में बना था और सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा बनाया गया था, ये भी बात ध्यान रखेंगे। पूना सार्वजनिक सभा की बात करें तो ये बना था आपको अप्रैल, ठीक है, अप्रैल में बना था, कब? 1870 में। नेक्स्ट देखिए बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की बात करें तो ये आपको बना था 1885 में, ठीक है। अब मद्रास महाजन सभा की बात करेंगे तो ये 1884 में, ठीक है। अब देखिए बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन से कौन कौन जुड़े थे, ये भी बात आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी, केटी तेलंग और काशीनाथ त्रम इसके साथ जुड़े थे, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है अभी तक, ठीक है। पूना सार्वजनिक सभा से कौन जुड़े हुए थे? तो महादेव गोविंद रानाडे जुड़े हुए थे। अब यहाँ पे आपको सीक्वेंस लगाना था, अब तो आप सीक्वेंस इसका लगा ही सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे क्या दिया है, अवरोही क्रम में लगाना है, ध्यान देंगे, यानी आपको घटते क्रम में लगाना है, ठीक है, घटते क्रम में लगाना है। तो देखिए इसमें सबसे बाद वाला कब हुआ है, ये 1885, 3 हो जाएगा। उससे पहले कौन हुआ है, मद्रास महाजन सभा, 4 हो जाएगा। इसके बाद 1876 यानी 1, और इसके बाद 1870 यानी 2, 3 4 1 2। ऑप्शन देखते हैं, अच्छा इसमें ऑप्शन में नहीं है, ठीक है, 3 4 1 2, और वही क्रम ही दिया है। एक सेकंड अंग्रेजी में क्वेश्चन देख लेते हैं। Arrange the following organisation in descending order on the basis of estel. अच्छा डिसेंडिंग ऑर्डर में ही लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका ऑप्शन ऐसे तो बन रहा है 3 4 1 2, यहाँ पे दिया नहीं है, लगता है इसमें असेंडिंग ऑर्डर में जो है सजा दिया गया है इसको, आरोही, आरोही मतलब तो घटते ही होता है, तो सबसे बाद वाला ही सबसे पहले होना चाहिए, तो 3 4 1 2 होना चाहिए। आप लोग आंसर इसका जो है कर लेंगे, शायद यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है या क्वेश्चन में टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, आरोही क्रम में यहाँ पे दिया रहता तब ये आपका सही उत्तर क्या हो जाता है, 2 1 4 3। तो 2 1 4 3 आपका 2 1 4 3 ऑप्शन डी में है, ये होता उस समय, लेकिन ये 3 4 1 2 ही सही उत्तर होगा। चलिए बाकी क्रमवार लगाना रहता तो आपका 2 1 4 3 होता, कुछ मिस्टेक है इसमें, आगे देखें। अवध का नवाब सफदरजंग के संदर्भ में बताना है कौन सा कथन सही है, ठीक है, ध्यान देंगे। इसमें लिखा हुआ है पहला कि मुगल बादशाह मोहम्मद शाह के वजीर का पद प्राप्त किया, केंद्रीय कोष में राजस्व भेजना बंद कर दिया, प्रशासन में स्थानीय हिंदुओं की नियुक्ति की और मणिपुर के युद्ध में अब्दाली का साथ दिया।
तो किसके बारे में पूछा जा रहा है? अवध के नवाब सफदर जंग के बारे में। कौन सा कथन आपको सही है? अवध के बारे में पता ही है, अवध के संस्थापक कौन थे? अवध स्वतंत्र हुआ था जब मुगलों से, तो इसके संस्थापक कौन थे? शहादत खां थे, ठीक है। और इसी में आप जाएंगे आगे तो आपको देखने को मिलेगा ये सफदर जंग भी आएंगे। यहाँ पे दिया है आपको पहला स्टेटमेंट में, यहाँ पे ध्यान देंगे तो दिया है मुगल बादशाह मोहम्मद शाह से वजीर का पद प्राप्त किया, ठीक है। मुगल बादशाह जो है मोहम्मद शाह से जो है वजीर का पद प्राप्त किया, तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? ये सही होगा। केंद्रीय कोष में राजस्व भेजना बंद कर दिया, यानी केंद्रीय कोष यानी मुगलों को क्या है राजस्व भेजना बंद कर दिए थे, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट जो है आपका ये गलत है, ठीक है। राजस्व भेजा करते थे। प्रशासन में स्थानीय हिंदू को नियुक्ति की, ठीक है, प्रशासन में अपने स्थानीय हिंदू को नियुक्ति की, ये बात जो है आपका सही है, ठीक है। तो ये सही हो गया एक तीन। उसके अलावा देखिए मणिपुर के युद्ध में अब्दाली के साथ दिया, देखिए मणिपुर का जो युद्ध था उसमें अब्दाली का साथ नहीं दिए थे, ठीक है। अहमद शाह अब्दाली और जो है मुगलों के मध्य लड़ा गया था, इसमें मुगलों का साथ दिए थे, तो ये भी गलत हो गया। यहाँ पे क्या हो जाएगा? एक तीन, ऑप्शन ये सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। देखिए ये सबीना हो गया आंदोलन के बारे में पूछा जा रहा है। सबीना हो गया आंदोलन के दौरान धरसना में हुई ब्रिटिश सरकार की कार्रवाई का वर्णन निम्नलिखित में से किस अमेरिकी। अब सबीना हो गया आंदोलन के दौरान जो है कौन पत्रकार कवर कर रहे थे सारा न्यूज, यही पूछा जा रहा है। आसान सा क्वेश्चन है, कौन थे? बेब मिलर थे, ठीक है, बेब मिलर थे। आगे देखिए बहादुर शाह प्रथम के संदर्भ में बताना है कौन सा कथन सही है, ठीक है। कौन है? बहादुर शाह प्रथम। इसने हिंदुओं के प्रति सहिष्णुता की नीति अपनाई, मराठों के चौथ और सरदेशमुखी वसूलने का अधिकार जो है प्रदान किया। बताना है कौन सा सही है। देखिए बहादुर शाह प्रथम कब आते हैं? औरंगजेब के मृत्यु के बाद सत्रह सौ सात में यही बनते हैं, गद्दी पे बैठते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा तो स्टेटमेंट क्या दिया है, हिंदुओं के प्रति सहिष्णु की नीति अपनाई, सहिष्णुता की नीति अपनाए थे, बात सही है। लेकिन दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे क्या दिया है कि मराठों को चौथ और सरदेशी वसूलने का अधिकार प्रदान किया। देखिए अगर देखेंगे दक्कन वाले क्षेत्र में चलता था तो चौथ का अधिकार जो है इनको नहीं दिया गया था, ठीक है। सरदेशी वसूलने का अधिकार इनको जो है सरदेश वसूलने का अधिकार दिया गया था, लेकिन चौथ का नहीं दिया गया था। तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो जाएगा, केवल एक सही हो जाएगा, बी का यहाँ बीस का एक हो जाएगा। आगे देखिए निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने लोहनगढ़ किले का निर्माण कराया था? ठीक है, लोहगढ़ है, लोहगढ़ किले का निर्माण किसके द्वारा कराया गया यही पूछा जा रहा है। तो ये आपको गुरु अर्जुन देव के द्वारा नहीं, ये गुरु अर्जुन नहीं, गुरु गोविंद सिंह के द्वारा कराया गया था, ठीक है, गुरु गोविंद सिंह के द्वारा ये आपको निर्माण कराया गया था। गुरु गोविंद सिंह का जन्म जो है पता होना चाहिए आपको, बिहार पटना साहिब में हुआ था सोलह सौ छियासठ में, ठीक है। और लोहनगढ़ का किला जो है अम्बाला साइड में निर्माण कराया गया था इन्हीं के द्वारा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस। देखिए क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन पैरेलली में आप जरूर करते रहेंगे। प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा भारतीय राष्ट्रवादियों ने निम्नलिखित में से किस अधिनियम की प्रतिक्रिया में दिए? अगर आप प्रतिनिधित्व नहीं देंगे तो हम जो है टैक्स नहीं देंगे, कर नहीं देंगे, ये नारा जो है कब दिया गया था, यही पूछा जा रहा है। अब देखिए अंग्रेज जब यहाँ पे आए, जब वो स्टेबल हो गए, ठीक है, पलासी जीत लिए, बक्सर जीत लिए, ठीक है, धीरे धीरे बहुत सारे राज्य उनके अंडर में आ गए, मैसूर वगैरह। अब यहाँ पे क्या भारत में वो क्या करे, तो भारत में वो संवैधानिक सुधार के नाम पे बहुत सारा अधिनियम लेके आते रहे समय समय पे, ठीक है, और संवैधानिक सुधारों में जो है भारतीयों को उसमें रखा नहीं जाता था, ठीक है। तो ये नारा दिया गया था प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। ये कब दिया गया था? तो ये दिया गया था आपको अठारह सौ बानवे का जो भारत परिषद अधिनियम आया था, वहीं पे आपको ये नारा दिया गया था कि प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर तेईस, न्यू इंग्लिश स्कूल जो आगे चल के जो है फर्ग्यूसन कॉलेज के नाम पे जो है स्थापित हो गया, प्रसिद्ध हो गया, निम्नलिखित में से किसने की थी इसका स्थापना? ठीक है, न्यू इंग्लिश स्कूल की, ठीक है, ये पूछा जा रहा है आपसे। तो ये जो है लोकमान्य तिलक के द्वारा किया गया था, ठीक है, न्यू इंग्लिश स्कूल इन्हीं के द्वारा स्थापित किया गया था। लोकमान्य तिलक जो है इनका काफ़ी अहम रोल रहा था हमारे भारतीय जो है स्वतंत्रता में, ठीक है। ये जो है आपको मराठा में, मराठी में केसरी नाम का पत्रिका भी निकालते थे, आप सभी को पता ही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत माता नामक समाचार पत्र प्रकाशक निम्नलिखित में से किसने किया था? भारत माता नाम जो है समाचार पत्र किसके द्वारा निकाला जाता था, यही पूछा जा रहा है आपको। ये निकाला जाता था सरदार अजीत सिंह के द्वारा, ठीक है। ये भी एक राष्ट्रभक्त, राष्ट्रभक्त और क्या थे, क्रांतिकारी थे, और इन्हीं के द्वारा निकाला जाता था आपको भारत माता नामक आपको समाचार पत्र। आगे देखें, चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस देख लेते हैं। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा क्रांतिकारी आंदोलन का शिथिलता का सर्वप्रमुख कारण था? देखिए क्रांतिकारी जो आंदोलन हुआ था उसमें शिथिलता आना, ठीक है, यानी रुक सजाना। जैसे देखिए यहाँ पे क्या पूछा हुआ है, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। जो भी रिवोल्यूशनरी मूवमेंट हो रही थी, पैसिवनेस आने का कारण, ठीक है, क्या था, यही आपको बताना है, सर्वप्रमुख कारण बताना है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन ध्यान देंगे, संसाधनों की कमी, जनता का शिक्षित न होना, क्षेत्र विशेष में क्रांति का केंद्रीकरण और जन आधार का न होना। तो ये जो क्रांतिकारी आंदोलन हो रही थी इसमें सबसे जो है प्रमुख अगर कारण देखें इसमें, तो ये देखिए सब जो है लगभग तो प्रमुख कारणों में सब आ जाएगा, लेकिन जन आधार का न होना, जन आधार नहीं था, ये इसमें प्रमुख कारण हो जाएगा। तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर माना जाएगा। आगे देखें, निम्नलिखित में से किस जो है आंग्ल मैसूर युद्ध का जो है समापन श्रीरंगपट्टनम के संधि के साथ हुआ? आसान क्वेश्चन है। श्रीरंगपट्टनम जो है संधि ये किसके किसके बीच हुआ था? तो देखिए ये तो अंग्रेजों और मैसूर के बीच में हुआ था। तो ये कौन सा युद्ध था? ठीक है, तो तीस, तीसरा जो है आंग्ल मैसूर युद्ध था। और इसी समय श्रीरंगपट्टनम का संधि हुआ टीपू और अंग्रेजों के बीच। और इसमें देखेंगे तो काफ़ी हर्जाना इनको देना पड़ा था टीपू को, आधा राज्य लगभग अपना गंवा बैठे थे। और चौथा जो है आंग्ल मैसूर युद्ध में ये पूरी तरह से अंग्रेजों जीत गए और सत्रह सौ निन्यानवे में जो है ये टीपू मारे गए। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे सही हो जाएगा उत्तर आपका ऑप्शन सी। आगे देखें सत्ताईस, निम्नलिखित में से कौन सा उन्नीस सौ नौ के मार्ले मिंटो सुधार का वास्तविक उद्देश्य नहीं था? देखिए जो मार्ले मिंटो सुधार आया था उसका उद्देश्य क्या नहीं था, यही पूछा जा रहा है। ठीक है, देखिए यहाँ पे ऑप्शन में नरमपंथियों को भ्रमित करना, राष्ट्रवादियों में फूट डालना, भारतीयों के बीच बढ़ती एकता को रोकना और मुस्लिम हितों की चिंता। तो इसका उद्देश्य क्या नहीं था, यहाँ पे ध्यान देंगे, पूछा है क्या नहीं था। देखिए नरमपंथियों को भ्रमित करना था, ये लोग भ्रमित करते ही तो आ रहे थे। जब यहाँ पे कोई एक्टिविटी होता था इंडिया में तो कोई एक्ट लेके आ जाते थे सुधार के नाम पे, हम आपके लिए काम कर रहे हैं। ठीक है, बाकी उसमें कुछ होता नहीं था, वो बरगलाने का काम किया जाता रहा और अंततः जो है परेशान होकर भारत छोड़ो आंदोलन हो ही गया। तो देखिए नरम नरमपंथियों को भ्रमित करना था, काफ़ी भ्रमित किए लोग। राष्ट्रवादियों में फूट डालना था, ये भी बात सही है। भारतीयों के बीच बढ़ती एकता को रोकना, ये भी है। मुस्लिमों के हितों की चिंता, ये बात इसमें नहीं थी। ठीक है, तो यहाँ उद्देश्य नहीं था, तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। और उन्नीस सौ नौ में आया था ये इंडियन काउंसिल एक्ट, संवैधानिक सुधार के नाम पे आया था। आगे देखें क्वेश्चन नंबर जो है अट्ठाईस देखते हैं। बक्सर के युद्ध में निम्नलिखित में से किसने अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया? ठीक है, ये आसान सा क्वेश्चन पूछा गया। बक्सर के युद्ध कब लड़ा गया था अभी हम लोग डिस्कस किए थे, लेकिन अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कौन कर रहा है यही आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? हेक्टर मुनरो। सेना की बात हो रही है, ध्यान देंगे। ठीक है, बक्सर के युद्ध कब जो हुआ था आपको ध्यान ही होगा। अब कहीं कहीं देखिए किताब में आपको तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ देखने को मिलेगा, कहीं बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ देखने को मिलेगा। ठीक है, ऑप्शन आएगा तो आप अपने से देख लेंगे। ऐसे जो है तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ही ज़्यादा प्रायोरिटी में रखेंगे। ठीक है, तो ये बक्सर के युद्ध किसके किसके बीच लड़ा गया था? तो एक तरफ अंग्रेज थे और दूसरे तरफ कौन थे? मीर कासिम, अवध के नवाब थे शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह थे शाह आलम द्वितीय, और ये लोग हार गए थे। इसके बाद ही संधि आपको करनी पड़ी थी। तो यहाँ पूछा था तो ये हेक्टर मुनरो हो जाएगा। आगे देखें, समाज सुधार के क्षेत्र में governor general Lord William Bentinck के द्वारा निम्नलिखित में से कौन से प्रयास किए गए थे? देखिए विलियम बेंटिंक जो है काफ़ी समाज सुधार के लिए जाने जाते हैं, तो इनके समय कौन काम हुआ था आपको बताना है। सती प्रथा की समाप्ति, शिशुवध पर रोक, ठगी प्रथा की समाप्ति और दास प्रथा की समाप्ति। तो देखिए विलियम बेंटिंक के समय देखेंगे तो विलियम बेंटिंक आपको भारत के जो है गवर्नर जनरल थे वो, और भारत के पहले गवर्नर जनरल थे, ये भी बात ध्यान रखेंगे। ठीक है, और यहाँ पे दिया है आपको कि सती प्रथा की समाप्ति, तो बिल्कुल शिशुवध पर रोक भी लगाए थे, ठगी प्रथा की समाप्ति हुई थी, लेकिन दास प्रथा की समाप्ति इनके समय नहीं हुई थी। ये दास प्रथा की समाप्ति किसके समय हुई थी? तो एलन बरो के समय हुई थी, लॉर्ड एलन बरो। ठीक है, एलन बरो।
तो एलन बरो के समय हुई थी 1843 में, तो ये गलत हो गया। तो यहाँ पे 1 2 3 सही हो जाएगा, ऑप्शन देखें बी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 30 की ओर बढ़ते हैं। देखिए, टीपू सुल्तान की भूमि कर की व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही नहीं है? ठीक है, टीपू, अच्छा आप, आप कमेंट जरूर देंगे, क्या आप लोग चाहते हैं कि यहाँ पे जो है आईएएस प्रीलिम्स के लिए भी टेस्ट सीरीज कराया जाए? ठीक है, आप बताएंगे कमेंट में, आईएएस प्रीलिम्स की मैं बात कर रहा हूँ। ठीक है, यदि आप लोग चाहते होंगे तो कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। बाकी ये सीरीज अपना अभी कंटिन्यू रहेगा। देखिए, टीपू सुल्तान की भूमि कर व्यवस्था के संदर्भ में बताना है कौन सा सही नहीं है, गलत कौन है यही बताना है। देखिए, पहला ध्यान देंगे यहाँ पे, कृषकों से सीधा संपर्क स्थापित किया गया था, ठीक है, ये बात जो है सही है। इनाम भूमि पे प्रत्यक्ष जो है नियंत्रण किया गया। नेक्स्ट है आपको पोलीगारों के पैतृक अधिकार को बनाए रखा गया और कृषि ऋण प्रदान किया गया। ठीक है, देखिए कृषि ऋण तो इनके समय दिया गया था, लेकिन यहाँ पे जो पोलीगारों यानी जमींदारों की बात की जा रही है, ठीक है, ये क्या है, जमींदार हैं। तो जमींदारों को पैतृक अधिकार जो है जब्त कर लिया गया था, बनाया नहीं गया था, रखा नहीं गया था, कायम नहीं था, तो ये तो गलत हो गया। बाकी सब इसमें सही है, तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस युद्ध की समाप्ति सुगौली के संधि के तहत, आसान सा क्वेश्चन है, ये कौन हुआ था, आंग्ल नेपाल युद्ध। ठीक है, आप देखेंगे तो लॉर्ड हेस्टिंग्स के काल में आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ था 14 से 16 में, 18 से 14 से 16 में, और आपको सुगौली के संधि के तहत इसको समाप्त किया गया था। आगे देखें, अगला है व्यक्तिगत सिद्धांत के अंतर्गत विलय किए गए निम्नलिखित प्रांतों को उनके कालक्रम से सजाना है। व्यक्तिगत सिद्धांत, ठीक है, जिनको नहीं समझ में आ रहा होगा देख सकते हैं 32, ठीक है, किसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, ठीक है, इसी के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। अभी सिद्धांत के तहत जो है विलय किया गया था आपको राज्यों का, तो आपको बताना है इनका क्रम लगाना है। देखिए यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले ये सिद्धांत कौन लेके आया था, व्यक्तिगत आपको पता ही होगा, आसान सा बात पूछा हूँ मैं, डलहौजी लेके आए थे ये, ठीक है। और इस सिद्धांत में देखेंगे तो सबसे पहले सतारा का विलय किया गया था 1848 में, तो ऑप्शन में तो यहाँ पे है नहीं, ठीक है। इसके बाद जो है जैतपुर और संभलपुर को किया गया था 1849 में, यहाँ पे संभलपुर हो जाएगा कब, 1849 में इसको किया गया था, ठीक है, 4 नंबर पहला हो गया। इसके बाद देखेंगे संभलपुर के बाद तो आपको जो है बखाट को किया गया था, बखाट को 1850 में, तो ये एक हो जाएगा, ये 1850 में हुआ था इसके अगले साल। और इसके बाद उदयपुर हुआ था, उदयपुर तो ऑप्शन में है नहीं, 52 में हुआ था। उसके बाद आपको झांसी 1853 में और नागपुर आपको 1854 में, ये था आपको 1854 में, तो यहाँ पे देखिए 3 हो जाएगा। और नेक्स्ट इसके बाद हो जाएगा आपको अवध, ठीक है, तो अवध अठारह सौ छप्पन में, तो ये क्या हो गया अठारह सौ छप्पन में। अब ईयर भी कभी कभी आपसे पूछा जा सकता है, अभी तक तो ऐसा पूछा गया है क्वेश्चन, ये फॉर्मेटिंग में पूछा गया है। जैसे आपसे पूछ लिया जाए, मान लीजिए चार आपको ऑप्शन लेफ्ट में दे दे और ईयर लगाने के लिए दे दे, ठीक है, मैच करने के लिए कौन मैच कर रहा है, कौन मैच नहीं कर रहा है, कौन सुमेलित नहीं है, तो आप ये भी ध्यान रखेंगे। संबलपुर अठारह सौ उनचास, बखाट जो है अठारह सौ पचास, नागपुर चौवन और अवध जो है अठारह सौ छप्पन। तो यहाँ पे आप आंसर आपका हो गया, क्या हो गया चार एक तीन दो। देखिए ऑप्शन चार एक तीन दो, ऑप्शन ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मराठा प्रशासन सहोत्रा शब्द जो है निम्नलिखित में से किसको संदर्भित करता है? मराठा प्रशासन में पूछा जा रहा है, ठीक है। कृषि जोत का आकार, चौथ का भाग था ये, न्याय प्रशासन का एक अधिकारी था या ग्राम का प्रमुख था। अब देखेंगे तो जैसे हम लोग पिछले लेक्चर में देख रहे थे तो मुगल प्रशासन में कुछ जो है वर्ड था, अधिकारी का कुछ स्पेशल नाम था, वैसे ही आप वैदिक काल में जाएंगे तो वैसे भी कुछ नाम है, ठीक है। मौर्य टाइम पीरियड में जाएंगे, यहाँ पे मराठा प्रशासन के बारे में पूछा जा रहा है। सहोत्रा शब्द ध्यान देंगे, ये जो है एक चौथ का भाग था, ठीक है। चौथ की आय का बंटवारा जो है निम्नलिखित प्रकार किया गया था। एक बबती था आपको, जिसमें एक बटा चार भाग जो है राजा रखता था, बबती। एक था सहोत्रा, और इसी में आपको छः प्रतिशत आपको सचिवों के लिए था सहोत्रा, तो यहाँ पे आपका बी आपको सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्य उद्देश्य में शामिल नहीं था, आपको बताना है, ठीक है। थियोसोफिकल सोसाइटी के उद्देश्य में क्या शामिल नहीं था, ऑप्शन देखें यहाँ पे, तो हिंदू धर्म के लोगों के आत्मविश्वास को बढ़ाना, ये बात सही है। धर्म के समाज सेवा का मुख्य आधार बनाना, आधुनिक शिक्षा का प्रसार और आपसी भाईचारे को विकसित करना। तो उद्देश्य इसमें क्या नहीं था, आधुनिक शिक्षा की बात यहाँ पे नहीं की गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे आपसी भाईचारे की बात की गई थी। यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन सी हो जाएगा। थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में आपको पता ही होगा कि मैडम जो है ब्लासेस्की इन्हीं द्वारा अमेरिका में इसका नींव रखा गया था, और जो कर्नल जो थे एम एस आलकट, आलकट जो थे ये इसका जो है नींव यहाँ पे भारत में मद्रास में रखे थे, ठीक है। ये भी बात आप ध्यान में रखेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। थर्टी फाइव देखें, देवबंद स्कूल की स्थापना निम्नलिखित में से किन विद्वानों का प्रयास है? देवबंद, ठीक है, यहाँ पे तीन चार ऑप्शन आपको दिया है, देखें मोहम्मद कासिम, सैयद अहमद खां, रशीद अहमद, महमूद उल हुसैन, बताना है सही उत्तर यहाँ पे, ठीक है। देवबंद स्कूल के बारे में इसके स्थापना की बात किया जाए तो ये सहारनपुर जिले में स्थापित किया गया था देवबंद नामक एक स्कूल, और इसमें आपको मोहम्मद जो है आपको कासिम, इसके बाद देखेंगे तो इसमें आपको कौन शामिल, सैयद अहमद खां दिया है, ठीक है, सैयद अहमद खां इसमें नहीं थे, इसमें आपको रशीद अहमद ये थे, ठीक है, रशीद अहमद थे। तो एक और तीन ऑप्शन ये आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। देवबंद में मोहम्मद कासिम देखेंगे और रशीद अहमद जो है गंगोही, इन्हीं लोग का स्थापना किया गया था अठारह सौ छियासठ में, ठीक है। ये दोनों क्या थे, मुस्लिम समुदाय के एक धार्मिक नेता थे और इन्हीं के द्वारा देवबंद स्कूल यानी दारुम जो है उलूम के नाम से जो है मुस्लिम धर्म आंदोलन था। आगे चल के आप इसके बारे में जानते ही होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टी सिक्स। इसमें देखिए क्या दिया है, निम्नलिखित में से कौन मुगल सम्राट द्वारा स्वतंत्र रूप से नियुक्त बंगाल का अंतिम सूबेदार था। आप सभी को पता है कि जब मुगल साम्राज्य भारत में था तो जितने भी राज्य थे इसके अंदर में आते थे, लेकिन ये धीरे धीरे क्या होते रहे, अब स्वतंत्र होते चले। मुगल जैसे जैसे कमजोर होते गए, राज्य स्वतंत्र होने लगे। तो बंगाल का अंतिम सूबेदार किसको बनाया गया था मुगल सम्राट के द्वारा, यही पूछा जा रहा है। ये किसको बनाया गया था, मुर्शिद कुली खां के द्वारा। और ये फिर क्या किए थे, स्वतंत्र राज्य का स्थापना कर लिए थे, ठीक है। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। आगे देखिए, उन्नीस सौ सत्रह में होम रूल आंदोलन के नेताओं की गिरफ्तारी के विरोध में निम्नलिखित में से किसने अपनी नाइट की उपाधि जो वापस कर दी। होम रूल जो है आंदोलन वाले नेता का गिरफ्तारी किया गया और ये अपना नाइट का उपाधि वापस कर दिए, यही पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये कौन थे आपको, ये सुब्रमण्यम अय्यर थे, ठीक है। आपको पता ही है कि होम रूल लीग का जो है स्थापना किसके किसके द्वारा किया गया था, उन्नीस सौ सोलह में किया गया था, दो लोगों के द्वारा। तो ये जब आपको अच्छा काम कर रही थी तो इनके नेताओं को जो है गिरफ्तार किया गया था। तो इस समय ही आपको ये सुब्रमण्यम अय्यर जो है अपना नाइट की उपाधि वापस कर दिए थे। चलिए, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखें, निम्नलिखित में से कौन सा कांग्रेस में हुए द्वितीय विभाजन का प्रमुख कारण था। आपको पता ही है कांग्रेस का विभाजन जो है अपने विचारों के आधार पे, अब कुछ लोग जो है नरमपंथी थे, कुछ लोग उसमें गर्मपंथी थे, विचारधारा लोगों का अलग अलग होता है, उसी आधार पे इसका विभाजन होता रहा। तो पूछ रहा है द्वितीय विभाजन, ठीक है। तो द्वितीय विभाजन आपको ये मांटेगू चेम्सफोर्ड सुधार को लेकर मतभेद पे हुआ था, ठीक है। ये जो मांटेगू चेम्सफोर्ड सुधार आया था भारत सरकार अधिनियम, ठीक है, तो इसी पे आपको हुआ था। और ये भी आपको सुधार के लिए ही सारा कुछ बात किया जा रहा था, बट यहाँ पे जो है सहमति नहीं बन पाई और ये लास्ट में क्या हो गया, असंतोष व्याप्त होने की वजह से ये आपको फिर से विभाजन हो गया। कांग्रेस जो है दो भाग में बट गई, एक उदारवादी और एक जो है उग्रवादी संघ जो है। चलिए, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। टीपू के राज्य के किसानों को संरक्षण मिलता था तथा उनको श्रम के लिए प्रोत्साहित और पुरस्कृत किया जाता था, यह कथन किस ब्रिटिश अधिकारी को था। देखिए, टीपू का जो राज्य था तो किसानों को संरक्षण मिलता था और श्रम के लिए उनको प्रोत्साहित किया जाता था, पुरस्कार भी दिया जाता था। ये कथन किसके द्वारा कहा गया है? ये कथन कहा गया है जॉन शोर के द्वारा, ठीक है, जॉन शोर के द्वारा ये कहा गया है।
कि प्रशासन के बारे में लिखा गया था कि टीपू के राज्य में जो किसानों को संरक्षण भी मिलता था और उनको जो है पुरस्कार भी दिया जाता था। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चालीस देखते हैं। यहाँ पे देखिए एक तरफ कवि है और एक तरफ उनका भाषा है, आपको सुमेलित करना है। क्वेश्चन नंबर चालीस देखें, पहला यहाँ पे है तायु मानवर, ठीक है, तो ये जो थे आपको तमिल भाषा में, तो ये तीन हो जाएगा। बारिश शाह ये पंजाबी चार हो जाएगा। शाह अब्दुल लतीफ़ ये सिंधी, ये दो हो गया। और दयाराम ये गुजराती, तो एक हो गया। तीन चार दो एक ऑप्शन में देखें, तीन चार दो एक, ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, पर्यटन जो है गतिविधियों में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के उद्देश्य से निम्नलिखित में से किस राज्य ने महिला अनुकूल पर्यटन परियोजना प्रारंभ की? ठीक है, महिला अनुकूल पर्यटन जो है योजना किसके द्वारा शुरू किया गया, यही पूछा जा रहा है। ये आपको केरल के द्वारा शुरू किया गया है। आगे देखिए, एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 में बताना है किस भारतीय खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता। बात किसकी हो रही? एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022, तो इसमें जीतने वाले हैं आपको हर्षदा गरुण। ठीक है, हर्षदा गरुण ये जूनियर जो है विश्व चैंपियनशिप की बात हो रही है, तो इसमें इन्होंने पदक जीता था। आगे देखिए, नेक्स्ट है, हाल ही में सार्वजनिक क्षेत्र की किस कंपनी को महारत्न कंपनी का, अब देखिए हम लोग इस क्वेश्चन के ऊपर बात ऑलरेडी कर चुके हैं कि किस कंडीशन में जो है महारत्न कंपनी किसी को जो है दिया जाता है। तो सार्वजनिक क्षेत्र में किस कंपनी को महारत्न का दर्जा दिया गया है, यही यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे नेशनल एल्युमिनियम कंपनी है, राष्ट्रीय खनिज विकास निगम है, आपको ग्रामीण विद्युतीकरण निगम है, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड है। तो देखिए ये दिया गया है आपको ग्रामीण विद्युतीकरण निगम को। ठीक है, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम को आपको महारत्न की श्रेणी में, देखिए महारत्न के लिए आपको बहुत सारा कंडीशन फुलफिल करना होता है, उसके बाद आपको महारत्न दिया जाता है। हम इस पर ऑलरेडी बात किए हैं। जैसे देखिए सबसे पहले तो ये कंपनी पहले से नौ रत्न में यदि शामिल है, नौ रत्न के लिस्ट में शामिल है, तभी ये जो है महारत्न इसको दिया जाएगा। और सेबी का गाइडलाइन जो है उसके तहत जो है न्यूनतम निर्धारित जो जो भी सार्वजनिक शेयरधारिता है वो भारतीय स्टॉक एक्सचेंज में वो सूचीबद्ध होना चाहिए। और तीन वर्षों में हम बात किए थे कि पच्चीस हज़ार करोड़ से अधिक का क्या होना चाहिए, कंपनी का कारोबार होना चाहिए। और कंपनी का जो है निबल संपत्ति जो है पंद्रह हज़ार करोड़ का होना चाहिए। और कंपनी का जो है टैक्स देने के बाद उसका लाभ जो है पाँच हज़ार करोड़ से होना चाहिए, शुद्ध लाभ उसका। ये सब कंडीशन होगा तभी नवरत्न जो है कंपनी। भारत में अभी नवरत्न कंपनी कौन कौन सी है, नाम एक बार आप ध्यान से सुन लेंगे, बस ध्यान से सुन लें। ठीक है, भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड यानी भेल है, ठीक है, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड है, कोल इंडिया लिमिटेड है, गेल इंडिया लिमिटेड है आपको, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड है, आईओसीएल, एनटीपीसी लिमिटेड है, national thermal power plant, oil and natural gas corporation limited, power finance corporation, power grid corporation, ठीक है, और steel authority of India SAIL, और रूरल जो है इलेक्ट्रो ये कॉरपोरेशन लिमिटेड। तो ये सब जो है आपको भारत में ये आपको नौ रत्न कंपनियों के लिस्ट में है, तो इनका नाम एक बार ध्यान रखेंगे। आगे देखें, अक्टूबर 2022 में फाउंडेशन ऑफ एनवायरमेंटल एजुकेशन द्वारा निम्नलिखित में से किन तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाणन दिया गया? ठीक है, तो ये किन को दिया गया, कब पूछा जा रहा है? अक्टूबर 2022 में। भारत में यदि बात करेंगे तभी ब्लू जो है फ्लैग प्रमाणन जो है भारत में 12 को दिया गया है अभी टोटल। ठीक है, और ये समुद्र तट पर देखा जाता है कि पर्यटकों के लिए जो है स्थिति सही है कि नहीं, कि पानी की स्थिति वहाँ पर क्या है। ठीक है, वहाँ पे आपको बहुत सारा कंडीशन देखा जाता है। ठीक है, वहाँ पे शौचालय है कि नहीं, ये सब बहुत सारा चीज़ देख के उसके बाद यहाँ पे बेसिकली जो है क्रूज पर्यटकों को लोकप्रियता को बढ़ाने के लिए जो है ये काम यहाँ पे किया जाता है। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा था किसको दिया गया है। ठीक है, तो ये आपको मिनिकाय थुंडी बीच और इसके अलावा यहाँ पे कदमत बीच, इन्हीं लोग को अभी नया दिया गया है। ऐसे देखेंगे 12 में तो आपको कप्पड़ जो है केरल का, घोघला आपको दीव और शिवराजपुर गुजरात का, कास्कोरर कर्नाटक का, ये सबको जो ऑलरेडी दिया जा चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, तो यहाँ पे क्या पूछा था आपको, तो यहाँ पे उत्तर करना था तो 2 और 4 हो जाएगा। तो ऑप्शन यहाँ पे देखें, ऑप्शन जो है आपका बी हो जाएगा, 2 और 4। आगे देखें, केंद्र सरकार द्वारा जो है विपणन वर्ष 2023-24 के लिए गेहूं का जो है न्यूनतम समर्थन मूल्य में कितने रुपए प्रति क्विंटल की वृद्धि की गई है? ठीक है, तो किसका पूछा जा रहा है? केंद्र सरकार का। ठीक है, चलिए यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा था एक बार देख लेते हैं। ब्लू फ्लैग, ठीक है, तो मिनिकाय और कदमत को ही दिया गया था, सही है। कभी कभी क्वेश्चन में पूछा जाता है कि नहीं दिया गया था, बताइए। ठीक है, तो ऐसा ऐसा भी केस होता है, तो ध्यान से बिल्कुल क्वेश्चन को पढ़ेंगे। केंद्र सरकार दो हज़ार विपणन वर्ष 2023-24 में जो है गेहूं का न्यूनतम समर्थन यानी एमएसपी की बात हो जा रही है। ठीक है, एमएसपी के ऊपर हम लोग बात किए थे इकोनॉमिक्स वाले जो है टेस्ट सीरीज में, कितने वस्तुओं को एमएसपी दी गई है, एमएसपी क्यों दी जाती है, सारा हम लोग बात किए हैं। तो यहाँ पे प्रति क्विंटल वृद्धि की गई है कितना, ये आपको पूछा जा रहा है। तो देखिए ये हमेशा जो है ऐसा काम जो है किया जाता है। तो यहाँ पे चूंकि किसका पूछा है, गेहूं का, ठीक है, तो गेहूं में आपको वृद्धि की गई है एक सौ दस रुपये प्रति क्विंटल। ठीक है, एक सौ दस रुपये प्रति क्विंटल जो गेहूं में की गई है। पहले देखेंगे तो गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है दो हज़ार पंद्रह रुपया था, ठीक है, प्रति क्विंटल। अब कितना हो गया है, इक्कीस सौ पच्चीस रुपया, इक्कीस सौ पच्चीस रुपया। तो देखें यहाँ पे जीरो हो गया और दो में से एक गया एक, ठीक है, और एक एक सौ दस रुपया यहाँ पे आपको प्रति क्विंटल बढ़ गया है।
तो यहाँ पे सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, ठीक है। अच्छा, आपके लिए एक आध क्वेश्चन और यहाँ पे आप लोग इस बात को ध्यान में रखेंगे। गेहूं और चना की बात करें और जौ के लिए, तो गेहूं और चना पे जो है आपको एक सौ दस रुपये याद रखेंगे। गेहूं और चना पे एक सौ दस है और जौ पे जो है सौ रुपये प्रति क्विंटल बढ़ाया गया है, ठीक है, ये बात आप याद रखेंगे। मसूर के लिए जो है पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल बढ़ाया गया है और सफ़ेद सरसों या जो सरसों है उसके लिए चार सौ रुपया प्रति क्विंटल बढ़ाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे फोर्टी सिक्स। चूँकि उत्तर प्रदेश पीसीएस में आपको डाटा भी पूछा जाता है। हाल ही में प्रकाशित पुस्तक निर्भरता से आत्मनिर्भरता तक वैश्विक महाशक्ति के रूप में भारत के उदय का मानचित्रण के लेखन निम्नलिखित में से कौन है? यानी जो पुस्तक है निर्भरता से आत्मनिर्भरता तक, आत्मनिर्भरता तक वैश्विक महाशक्ति के रूप में भारत का उदय, तो इसके लेखक कौन है ये आपसे पूछा जा रहा है। इसके लेखक है बिमल जलान, ठीक है, ये आपको अर्थशास्त्री थे, आपको पता ही है। आगे देखिए, वित्तीय कार्रवाई कार्य बल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पे कौन सा सही है? वित्तीय कार्रवाई कार्यबल, देखिए क्वेश्चन देखते हैं क्या है, फोर्टी सेवन। देखिए reference to the financial action task force. अब देखिए जब भी क्वेश्चन में थोड़ा सा भी दिक्कत होता है तुरंत आप अंग्रेजी वाला देखें। फाइनेंशियल एक्शन आपको टास्क फोर्स के बारे में नहीं, एफ ए टी एफ के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? देखिए पहला क्या दिया है, इसका गठन जी ट्वेंटी के निर्देशों के वियना में किया गया। इसने पाकिस्तान को अपनी ग्रे सूची से बाहर करने का निर्णय लिया है। तो देखिए पहला स्टेटमेंट है एफ ए टी एफ के बारे में आपको, तो एशियाई जो वित्तीय संकट थी उसी के बाद इसका स्थापना किया गया था, तो ये तो गलत हो गया। दूसरा, इसने पाकिस्तान को अपने गृह सूची से बाहर करने का निर्णय लिया, ये सही है, यहाँ पे आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे देखिए, अगला है आपको हाल ही में जो है international federation for film critics द्वारा निम्नलिखित में से किस फिल्म को सर्वकालीन सर्वश्रेष्ठ भारतीय फिल्म घोषित किया गया? ठीक है, किसको घोषित किया गया? यहाँ पे आपको पाथेर पंचाली, ठीक है, पाथेर पंचाली, ये सत्यजीत रे उन्नीस सौ पचपन में जो है उत्कृष्ट कृति जो है पाथेर पंचाली को international federation of film critics में आपको यहाँ पे सर्वश्रेष्ठ फिल्म में शामिल किया गया। आगे देखें, निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को वर्ष दो हज़ार बाईस के लिए वैलोन डी और हैमनिन पुरस्कार प्रदान किया गया? ठीक है, यहाँ पे आपको चार ऑप्शन है, बताना है किसको पुरस्कार ये दिया गया। ये दिया गया आपको एलेक्सिया पुटेलस की, एटेलिस एलेक्सिया पुटेलस को ये दिया गया। ये दो हज़ार अट्ठारह में आपको ये शुरू किया गया था। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं हम लोग पचास। यहाँ पे दिवस है और थीम है, तिथि है, तो दिवस वाला क्वेश्चन तो एक आएगा ही, फिक्स है। और देखिए यहाँ पे कर लेते हैं हम लोग, अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस ये कब मनाया जाता है ये पूछा जा रहा है आपसे, तो ये आपको मनाया जाता है सत्रह अक्टूबर को, ठीक है, तो ये का चार हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय बालिका अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, ठीक है, ये कब मनाया जाता है? ये ग्यारह अक्टूबर को मनाया जाता है, दो हो गया। नेक्स्ट है आपको विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस, ये आपको दस अक्टूबर को मनाया जाता है, एक हो गया। और विश्व खाद्य दिवस ये मनाया जाता है आपको सोलह अक्टूबर को, ठीक क्या हो गया तीन, चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, ऑप्शन आपका बी सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित क्रांतिकारी घटनाओं को उनके कालक्रम अनुसार जो है व्यवस्थित करना है। ये जो भी घटनाएं हैं इसको आपको कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है और आपको उत्तर करना है। देखिए पहला यहाँ पे क्या दिया है, नासिक के जिला मजिस्ट्रेट जैक्सन की हत्या, ठीक है, तो ये जिला मजिस्ट्रेट जो थे नासिक के, उनका जैक्सन का हत्या कब किया गया था? उन्नीस सौ जो है नौ में किया गया था, ठीक है, उन्नीस सौ नौ में किया गया था, तो यहाँ पे उन्नीस सौ नौ लिख देते हैं। दूसरा है बंगाल प्रेसिडेंसी के मजिस्ट्रेट किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास, ठीक है, तो किंग्सफोर्ड का हत्या का प्रयास कब किया गया था? उन्नीस सौ आठ में किया गया था। खैर इनका मृत्यु इसमें हो नहीं पाया था, ठीक है, प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम जो है बोस के द्वारा किया गया था। किंग्सफोर्ड इसमें दुर्भाग्यवश से बच ही गए थे। नेक्स्ट जो है आपको दिया है विलियम कर्जन वाइली की हत्या, तो इनका हत्या कर दिया गया था किसके द्वारा? मदन लाल ढींगरा के द्वारा। ये कब? उन्नीस सौ नौ में किया गया था। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया सजाने में, तो ये उन्नीस सौ नौ में किया गया था, लेकिन ये कब किया गया था? एक जुलाई को, ठीक है, और ये जो पहली घटना है आपको इक्कीस दिसंबर को था, ठीक है। लास्ट में हार्डिंग बम कांड, हार्डिंग पे बम जो है फेंका गया था, बट हार्डिंग भी इसमें बच गए थे। ये उन्नीस सौ बारह में हुआ था, ठीक है। चलिए अब सीक्वेंस लगा ही लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, सबसे पहले दो हो जाएगा, यहाँ पे दो तीन एक और चार, दो पहले हो गया उन्नीस सौ आठ, फिर आपको तीन उन्नीस सौ नौ जुलाई में, फिर इसके बाद दिसंबर, और फिर हो जाएगा उन्नीस सौ बारह, ठीक है। तो दो तीन एक चार ऑप्शन में देखें, ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बावन है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने पिंडारियों के विरुद्ध अभियान करके उनका दमन किया था? ठीक है, पिंडारी जो काफ़ी परेशान किए थे, उनका दमन किसके द्वारा किया गया था, ये पूछा जा रहा है। ये किया गया था आपको लॉर्ड हेस्टिंग्स के द्वारा। लॉर्ड हेस्टिंग्स के द्वारा ही पिंडारियों का दमन किया गया था। अठारह सौ चौबीस तक इनका पूरा सफा सफाया कर दिया गया था। खैर अभियान तो इनके लिए पहले से ही चल रहा था, बट सफाया हो गया था अठारह सौ चौबीस में। आगे देखें क्वेश्चन नंबर तिरपन देखते हैं। तो आपके क्वेश्चन का रिवीजन हो रहा होगा, इसमें से बहुत सारा क्वेश्चन आपको आ रहा होगा। मॉडर्न हिस्ट्री तो मैक्सिमम लोग पढ़े होंगे, और यहाँ से आपके यूपीपीसीएस में नौ से दस क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, ध्यान देंगे तो दस क्वेश्चन काफ़ी मायने रखता है आपके रिजल्ट के लिए, तो इस पर कमांड आपका होना चाहिए। व्यापक जो है नीति के अंतर्गत सर्वप्रथम निम्नलिखित में से किस राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में जो है सम्मिलित किया गया था, यही पूछा जा रहा है। तो इसमें देखेंगे, अब ये क्वेश्चन अभी ऑलरेडी हम लोग से इसी पेपर में पूछा गया था, ठीक है। तो इसमें देखेंगे कि पूछा जा रहा है कि सर्वप्रथम किस राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में शामिल किया गया था।
सर्वप्रथम। तो ये जो है आपको शामिल किया गया था किसको, यहाँ पे झांसी को, इन सब में देखेंगे तो, ठीक है। तो आपका ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी। नहीं, ये कौन सा क्वेश्चन नंबर, ठीक है, व्यक्तिगत क्या, क्या बोल रहा है, सर्वप्रथम ना, तो ये तो आपका नहीं होगा। सर्वप्रथम तो सतारा को शामिल किया गया था, ठीक है, अभी हम लोग डिस्कस भी किए थे, इन सभी में जो है सतारा को सबसे पहले शामिल किया गया था। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। झांसी को भी शामिल किया गया था, लेकिन झांसी को आगे इसके बाद शामिल किया गया था। और ये जो है सिद्धांत किसका था, हम लोग बात किए थे, डलहौजी का सिद्धांत था, ठीक है। और इसमें हम लोग बात क्या किए थे कि सतारा को 1848 में किया गया था, ठीक है। उसके बाद जैतपुर और संबलपुर को किया गया था। झांसी को तो काफ़ी बाद, झांसी को शायद 1853 में किया गया था इसे, ठीक है। और सतारा को कब किया गया था, 1848 में। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन रिपीटेड हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवन, शोर कमेटी के बारे में आपको बताना है। शोर कमेटी का गठन निम्नलिखित में से किस उद्देश्य से किया गया था, ठीक है। शोर कमेटी क्यों बनाया गया था, ये पूछा जा रहा है। 1909 के सुधारों के वैधता की जांच के लिए जालियांवाला बाग हत्याकांड, कामागाटू जो हमारा प्रकरण था यात्रियों के अधिकरण में कानूनी लड़ाई, दिल्ली राजधानी परिवर्तन। तो बिल्कुल ऑप्शन इसका सही होगा सी, जो कामागातो मारू जो प्रकरण हुआ था इसी के जो जांच के लिए शोर कमेटी का गठन किया गया था। 1914 में घटना हुई थी। आगे देखें, क्वेश्चन नंबर 55 आपसे पूछा जा रहा है, स्वदेशी आंदोलन के प्रति स्वदेशी आंदोलन के प्रति लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से निम्नलिखित में से किसने स्वदेश बांधव समिति का गठन किया था? देखिए, बंगाल विभाजन हुआ, उसके बाद स्वदेशी आंदोलन भारत में होने लगा, तो यहाँ पे स्वदेश बांधव समिति किसके द्वारा गठन किया गया था, जागरूकता फैलाने के लिए ही पूछा जा रहा है। तो ये गठन किया गया था आपको अश्वनी कुमार दत्त के द्वारा, ठीक है, अश्वनी कुमार दत्त के द्वारा किया गया था। तो क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन। आगे देखें, क्वेश्चन नंबर छप्पन देखते हैं। एक तरफ आयोग है, एक तरफ जो है आपको उद्देश्य है, ठीक है। तो देखिए ये सब आयोग आए थे, काफ़ी फेमस फेमस आयोग हैं, इनको जरूर ध्यान में रखेंगे, परीक्षा में पूछने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे आपको क्या पूछा गया, पहला देखें फ्रेजर आयोग, ठीक है, तो ये पुलिस प्रशासन के कार्य पद्धति की जांच के लिए था, बिल्कुल सही है। एचिनसन आयोग, तो ये आपको सिविल सेवा में भारतीयों की संख्या पर विचार करने के लिए था। तो यहाँ पे चलिए यहाँ पे आंसर कर लेंगे, ए का तो एक हो जाएगा आपका, और एचिनसन जो है बी का आपका चार हो गया। हर्सेल आयोग, ये जो था मुद्रा के संदर्भ में सुझाव प्रस्ताव के लिए था, और विटले आयोग आपको इस श्रमिकों की स्थिति में सुधार के लिए। एक चार दो तीन, देखिए यहाँ पे ऑप्शन एक चार दो तीन, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, एक चार दो तीन। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं 57, निम्नलिखित में से कौन जो है अहरार आंदोलन से संबंधित नहीं है? ठीक है, अहरार से कौन संबंधित नहीं है ये पूछा जा रहा है। देखिए हकीम अजमल खां, मजरुल हक, मौलाना मोहम्मद अली, रहमतुल्लाह श्यानी। तो रहमतुल्लाह रहमतुल्लाह जो श्यानी थे ये आपको अहरार आंदोलन से नहीं जुड़े थे, बाकी ये सारे लोग जुड़े थे। ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर अंठावन, निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी संगठन ने अखबार में विज्ञापन दिया था कि भारत में विद्रोह फैलाने के लिए बहादुर सिपाहियों की आवश्यकता है जिनकी तनख्वाह मौत और पेंशन आज़ादी होगी? ये जो है अखबार में विज्ञापन किसके द्वारा दिया गया था कि भारत में विद्रोह फैलाने के लिए बहादुर सिपाहियों की आवश्यकता है जिनकी तनख्वाह क्या है, मौत है और उनका पेंशन आज़ादी होगा। ठीक है, ये स्टेटमेंट किसका था, किस अखबार का था? ये था आपको गदर पार्टी का, ठीक है, गदर पार्टी के पेपर का ये था। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनसठ देखते हैं। यहाँ पूछा गया निम्नलिखित में से आपको कौन से उपबंध भारत सरकार अधिनियम 1919 में सम्मिलित थे? ठीक है, तो ये भी टॉपिक आपके लिए जितने भी अधिनियम आए हैं उससे एक आध क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से उपबंध जो है भारत सरकार अधिनियम 1919 में सम्मिलित थे, ये पूछा जा रहा है। देखिए तो ध्यान देंगे यहाँ पे पहला दिया है केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था। ठीक है, केंद्र में ये जो 1919 का आपको अधिनियम आया था ये आपको मांटेगू के समय आया हुआ था, लॉर्ड मांटेगू के समय भारत के सचिव थे और उस समय वायसराय थे चेम्सफोर्ड, तो इसको मांटेगू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है, ये भी बात ध्यान रखेंगे 1919 के अधिनियम से। तो इसमें जो है क्या क्या बातें थी, तो केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था की बात की गई थी, ये बात सही है। केंद्र में द्वैत शासन, देखिए केंद्र में जो है द्वैत शासन की बात नहीं की गई थी। ठीक है, प्रांतों में द्वैत शासन का बात किया गया था यहाँ पे, तो ये तो गलत हो गया। स्त्रियों को मतदान का अधिकार ये दिया गया था। लोक सेवा आयोग की स्थापना की बात की गई थी। यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन एक तीन चार, तो देखिए एक तीन चार किस में है, ऑप्शन बी में, बी सही हो जाएगा। तो ये 1919 का जो अधिनियम आया था इसमें आपको प्रत्यक्ष मतदान का भी बात किया गया था। ठीक है, प्रांतों में द्वैत शासन का बात किया गया था, ध्यान रखेंगे प्रांतों में, तो ये गलत हो गया यहाँ पे। ठीक है, लोक सेवा आयोग के गठन का भी बात किया गया था। देसी रियासत को महत्व का रेखांकित इसमें किया गया था। ठीक है, ये बात सब याद रखेंगे। ये द्विसदनीय जो व्यवस्था है ये क्या था, केंद्र में विधानसभा और राज्य परिषद की व्यवस्था की गई थी और जो गवर्नर जनरल थे उनके कार्यकारिणी में कुल आठ सदस्य में से कम से कम तीन भारतीय रहेंगे, ये भी बात इसमें रखा गया था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
अगला है, भारत विश्व युद्ध के दौरान निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में तुर्की की सहायता के लिए एक चिकित्सा मिशन भेजा गया था? देखिए, विश्व युद्ध जो चल रहा था तो किसके द्वारा, किसके नेतृत्व में तुर्की की सहायता के लिए एक चिकित्सीय मिशन भेजा गया था, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये आपको मुख्तार अहमद अंसारी थे। ठीक है, ऑप्शन ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 61 देखिए, एक तरफ विद्रोह है, एक तरफ नेतृत्व करता है, तो ये भी आपके लिए जो आसानी है। इसमें देखिए क्वेश्चन में पूछा क्या है देख लेते हैं। अच्छा, इसमें पूछा है कितने युग में जो है आपको सही सुमेलित है, ये आपको बताना है। ठीक है, देखिए कोल विद्रोह, तो कोल विद्रोह बुद्धू भगत इससे जुड़े थे, ये बात सही है, नेतृत्व करता ही थे। कोल विद्रोह हुआ कब था? 1831 में, इसका डेट भी याद रखेंगे। खोंड विद्रोह है आपको, तो ये खोंड विद्रोह ये चक्र बिशोई दिया है आपको, तो ये खोंड जनजाति का विद्रोह जो है चक्र बिशोई के द्वारा ही किया गया था। ये आपको अठारह सौ सैंतीस छप्पन के बीच में हुआ था। इसका डेट याद नहीं रखेंगे तभी काम चल जाएगा, बस याद रखें कि चक्र बिशोई, तो ये भी सही है। नेक्स्ट है रामसी जो है ये चित्तूर सिंह, तो ये रामसी जो है जनजाति का पूना में जो विद्रोह हुआ था, इसमें आपको चित्तूर सिंह जो है या चित्तर सिंह इनका नाम लिखता है, ये थे 1822 में हुआ था, तो ये भी सही है। भील विद्रोह टोम्मा सोरा, देखिए भील विद्रोह यही आपका गलत हो गया, ये सेवरम के नेतृत्व में भील जातियों का विद्रोह था, तो ये तो गलत हो गया। तो यहाँ पे 1 2 3 यानी 3 सुमेलित है, तो ऑप्शन देखें यहाँ पे हो जाएगा आपका केवल केवल 3 युग्म। ठीक है, आगे देखें। नेक्स्ट है आपको समति आयु अधिनियम के संदर्भ में बताना है। समति आयु समझ में नहीं आ रहा है तुरंत अंग्रेजी के क्वेश्चन को आप देख सकते हैं। देखिए किसके बारे में पूछा जा रहा है, एज ऑफ कंसेंट एक्ट, जो एज ऑफ कंसेंट एक्ट था इसी के बारे में पूछा जा रहा है। कौन सा आपको सही है, ध्यान देंगे। यह पहला लिखा है कि यह जो है बी एम मलाबारी के अथक प्रयास का परिणाम था। दूसरा है इसमें 14 वर्ष के कम आयु के बालिकाओं के विवाह पर रोक लगा दिया गया था। दो स्टेटमेंट है, बताना है कौन सा सही है। देखिए पहला तो है कि वी एम मलाबारी का अथक प्रयास के परिणाम था, ये बात सही है, लेकिन 14 वर्ष यहाँ पे ये स्टेटमेंट जो है गलत हो गया है। 14 वर्ष की बात नहीं की गई थी इसमें, 12 वर्ष, 12 वर्ष से कम आयु के बालिकाओं के विवाह पर रोक लगाया गया था, तो दूसरा आपको गलत हो गया, तो केवल एक सही हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 63 देखते हैं। देखिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने की थी? ठीक है, आसान सा क्वेश्चन है, ये किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। ठीक है, लॉर्ड वेलेजली के द्वारा फोर्ट विलियम कॉलेज का स्थापना किया गया था। आगे देखें, अगला है निम्नलिखित में से कौन सा ब्रिटिश द्वारा प्रारंभ किए गए अस्थायी भूमि बंदोबस्त का परिणाम था? अस्थायी भूमि बंदोबस्त जो आया था, ठीक है, ये भी लॉर्ड कॉर्नवालिस ही लेके आए थे अस्थायी भूमि बंदोबस्त। कब आए थे? 1793 में लेके। अब भारत में देखिए एक अस्थायी बंदोबस्त चलता था, ठीक है, रैयतवाड़ी व्यवस्था चलता था, महलवाड़ी चलता था, इसी में आपको अस्थायी बंदोबस्त के बारे में आपको बताना है। देखिए ध्यान देंगे यहाँ पे पहला लिखा है कंपनी का आय सुनिश्चित करना, तो कंपनी का आय बिल्कुल सुनिश्चित करना इसका टारगेट रहा होगा। भूमिहीन मजदूरों की संख्या में बढ़ोतरी, ठीक है, अब इससे भूमिहीन मजदूरों की संख्या में बढ़ोतरी हो जाएगा। निष्ठावान सहयोगियों की प्राप्ति, ये भी हो जाएगा। और कृषकों की स्थिति में सुधार। अब देखिए अस्थायी बंदोबस्त जो आया था तो अस्थायी बंदोबस्त में जमींदारी प्रथा थी, आपको पता ही है, तो कुछ जमींदार अंग्रेज के साथ चले जाएंगे तो निष्ठावान सहयोगियों की प्राप्ति इनको हो जाएगी। भूमिहीन मजदूरों की संख्या में बढ़ोतरी होगी इससे, ठीक है, जमींदार यहाँ पे जमींदारी प्रथा आ जाएगा और कंपनी का आय क्या हो जाएगा, सुनिश्चित हो जाएगा इससे। लेकिन कृषकों की स्थिति में इससे सुधार नहीं होगी, ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यहाँ पे एक दो तीन ही केवल सही होगा। यहाँ पे ऑप्शन देखिए, ऑप्शन सी हो जाएगा, एक दो तीन। ये लाने का जनरली ये लोग का टारगेट क्या था कि लाभ ज़्यादा से ज़्यादा जो है कमा सकें और इसमें जो है ज़मींदार और अंग्रेज इसमें लाभ कमाते रहें, ठीक है। फिर वंशुगा, वंशानुगत जो है ज़मींदारी इसका फ़ायदा उठा के और ये लोग बहुत दिनों तक भारत का शोषण करते रहें, ठीक है। कृषि उत्पादन में इसमें वृद्धि, और देखेंगे तो किसानों की स्थिति दयनीय हो गई थी, किसानों का शोषण होने लगा था, ठीक है। किसानों पर देखेंगे तो टैक्स न देने होने से, न दे जाने से क्या हो रहा था, उनका भूमि जो है जमींदारे को द्वारा रखा जाने लगा और इस तरह से किसान भूमिहीन बनते गए, ठीक है। तो आपका यहाँ पे सही उत्तर क्या हो जाएगा, एक दो तीन यानी सी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पैंसठ, बंगाल के किस नवाब ने अपनी सेना के आधुनिकीकरण के लिए यूरोपीय अधिकारी की नियुक्ति की थी? ठीक है, यूरोपीय अधिकारी की नियुक्ति किसके द्वारा किया गया था, ठीक है, ये पूछा जा रहा है, ये मीर कासिम के द्वारा किया गया था, ठीक है। वो ब्रिटिश से काफ़ी परेशान थे और आधुनिकीकरण करना चाहते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो ये पैंसठ का आपका हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर देखते हैं सिक्सटी सिक्स। देखिए शिक्षा सुधार के लिए बात हो रहा है। शिक्षा सुधार के लिए जो है चार्ल्स वुड डिस्पैच निम्नलिखित में से कौन से सुझाव प्रस्तुत किए हैं। अब देखिए क्वेश्चन तो ये भी आप ध्यान रखेंगे कि चार्ल्स वुड डिस्पैच जो है किससे संबंधित है, तो शिक्षा से संबंधित है। अभी पूछा गया है कि ये कौन सा सुझाव प्रस्तुत किए थे, ये बताना है। देखिए पहला देखिए यहाँ पे, उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी हो, तो ये बात रखा गया था इसमें। परीक्षाओं के संचालन के लिए तीन विश्वविद्यालय स्थापित किए जाएं, ये भी बात था। व्यावसायिक शिक्षा भी दी जाए, ये भी बात इसमें की गई थी। प्राथमिक शिक्षा का नियंत्रण जिला और नगर परिषदों को सौंपा जाए, ये देखिए प्राथमिक शिक्षा का जो है नियंत्रण जिला और नगर परिषदों को सौंपा जाए, इसमें बात नहीं था। ये आपको शिक्षा सुधार से ही रिलेटेड है, ये हंटर कमीशन में बात था, ठीक है। तो ये तो नहीं होगा, यहाँ पे एक दो तीन होगा। ऑप्शन देखें, ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये जो आपको चार्ल्स वुड डिस्पैच आया था, इसको जो है अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है, ये भी बात आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। इसमें सरकार का जो है पश्चात शिक्षा, कला, दर्शन, विज्ञान, साहित्य का जो है प्रसार करने का लक्ष्य था। आगे है, निम्नलिखित में से किसने हैदराबाद में स्वतंत्र आसफ जाही वंश की स्थापना की? तो हैदराबाद में स्वतंत्र जो है स्थापना किसके द्वारा? मुगल का पतन और भारत में जो स्वायत्त राज का स्थापना और उसी में हैदराबाद, ठीक है। तो हैदराबाद में किसके द्वारा स्थापना किया गया? चीन किलीज खां के द्वारा, ठीक है। तो दक्कन क्षेत्र में हैदराबाद में ये आपको स्थापना किए थे। आगे देखिए, लाहौर की संधि के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे लाहौर में ब्रिटिश रेजिमेंट के रूप में नियुक्त किया गया था? ब्रिटिश रेजिमेंट के रूप में किसे नियुक्त किया गया था, यही पूछा जा रहा है आपको। तो ये सर जो है हेनरी लॉरेंस को नियुक्त किया गया था। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 69 है, निम्नलिखित में से जो है किसे समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा जाता है? आसान क्वेश्चन, रिपीटेड है, पूछा जा चुका है एग्जाम में। तो समाचार पत्रों पे आपको पता ही है कि प्रतिबंध लगाया जाता था, कठोर कठोर नियम लगाया जाता था। तो समाचार पत्रों का मुक्तिदाता किसे कहा जाता था, ये पूछा जा रहा है। तो ये चार्ल्स मेटकाफ थे, यही जो है प्रतिबंध को हटाए थे, तो इन्हीं को मुक्तिदाता कहा जाता है। आगे देखें, निम्नलिखित में से कौन सा गांधी जी के लक्ष्यों में शामिल नहीं था, पूछा जा रहा है। देखिए, पहला है हिंदू मुसलमान एकता क्या चाहते थे, वो बिल्कुल चाहते थे। छुआछूत विरोधी संघर्ष, ये भी था आपको। स्त्रियों के दशा में सुधार चाहते थे। धार्मिक आडंबरों की समाप्ति, इसके लिए वो कोई काम नहीं कर रहे थे, ठीक है। तो ये तीनों सही हो गया, गलती हो गया, गलत पूछा था, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे देखें, अगला है क्वेश्चन नंबर 71, देखेंगे यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष जो है 1885 में गठित बम्बई प्रेसिडेंसी, किसके बारे में पूछा जा रहा है, बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के। अब देखिए इसके ऊपर अभी हम लोग बात आज ही किए थे कि बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापक सदस्य में कौन कौन शामिल थे। तो देखिए फिरोज शाह मेहता है, बदरुद्दीन तैयबजी हैं, शिशिर कुमार घोष और के टी तलंग, ठीक है। तो हम लोग क्या देखिए, के टी तलंग भी थे, तैयबजी भी थे, मेहता भी, ये शिशिर कुमार घोष नहीं थे, ठीक है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे सी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 72, एक तरफ समाचार पत्र है और एक तरफ संपादक है, ठीक है। और ये भी क्वेश्चन आप लोग को आता ही होगा। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले अल हिलाल, तो अल हिलाल किसका था, अबुल कलाम आज़ाद का था, तो ये हो जाएगा 2। नवयुग से कौन जुड़े हुए थे, नवयुग किसका था आपको, मुजफ्फर अहमद, तो ये 4 हो गया। वंदे मातरम, तो ये आपको अरविंद घोष, और इंडिपेंडेंट मोतीलाल नेहरू, तो 2 4 3 1, 2 4 3 1 ऑप्शन में देखें, 2 4 3 1 ऑप्शन ये आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं 73, भारत में अंग्रेजों द्वारा रेल निर्माण निम्नलिखित में से किन उद्देश्य से प्रेरित था? देखिए अंग्रेज जो है यहाँ पे रेल लाइन बिछाने का काम क्यों किए, ये आपसे पूछा जा रहा है। अब देखिए इसमें हिस्ट्री में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है, यानी हिस्ट्री पे आपके ऊपर समझ है, हिस्ट्री के ऊपर तो आप सारा उत्तर कर सकते हैं। यदि थोड़ा सा समझ में आपको दिक्कत है, हिस्ट्री के ऊपर समझ पकड़ आपका मजबूत नहीं है, केवल आपको फैक्चुअल डाटा पता है, थोड़ा सा दिक्कत होगा। यहाँ पे उद्देश्य की बात पूछी जा रही है, आखिर रेल निर्माण का उद्देश्य क्या था। देखिए पहला दिया है कि सेना का शीघ्र संचालन सुनिश्चित करना। अब मान लीजिए रेल निर्माण हो जाएगा तो सेना का जो है शीघ्र संचालन जो है सुनिश्चित हो जाएगा, बात सही है। भारत में राष्ट्रवादी की भावना का विकास, अब भारत के राष्ट्रवादी भावना का विकास से इसका कोई रिलेशन नहीं है दूर दूर तक, ये गलत हो गया। कच्चे माल को बंदरगाह तक पहुंचाना, बिल्कुल ही इनका टारगेट था, चूंकि इनको माल यहाँ से ब्रिटेन लेके जाना था और वो बंदरगाह से ही माल जाता था ब्रिटेन, तो वहाँ पे जो है डकयार्ड पे मालों को पहुँचाने के लिए रेलवे जो है हेल्प करेगा, तो ये ये भी सही है। जातीयता के बंधनों को कमज़ोर करना, अभी रेलवे लाइन से जातीयता के बंधनों को कमज़ोर करना इनका उद्देश्य नहीं था। ये दो चार गलत हो गया, एक तीन सही हो गया। ऑप्शन देखें यहाँ पे, ऑप्शन ए है एक तीन सही हो जाएगा। और रेल लाइन के बारे में आप सभी को पता ही है कि अठारह सौ तिरपन में ये काम आरंभ किया गया था और पहला रेल जो है कब चलाया गया था, कहाँ से चलाया गया था, ठीक है, सोलह अप्रैल जो है अठारह सौ तिरपन को मुंबई से थाने, ठीक है। और किसके समय चलाया गया था ये भी बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74, निम्नलिखित में से कौन भू राजस्व की महलवाड़ी व्यवस्था में संबंधित था? देखिए हम लोग एक व्यवस्था के बारे में अभी देख लिए थे और ये दूसरा है महलवाड़ी व्यवस्था, तो इससे कौन संबंधित था? लॉर्ड जो है मैकेंजी, लॉर्ड मैकेंजी इससे संबंधित थे। ये लॉर्ड वगैरह जो नाम में लगता है लोग अपने से लगाते थे, ठीक है। तो मैकेंजी भी कहीं लिखा रहे तो आप उत्तर इसको सही करेंगे, ठीक है। चलिए अगला है, वर्ष सत्र उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस द्वारा कांग्रेस जो है अध्यक्ष पद से त्याग पत्र देने के बाद किसे जो है कांग्रेस अध्यक्ष पद नियुक्त किया गया? तो आपको पता है कि उन्नीस सौ उनचालीस में जो है ये आपको कांग्रेस का पद जो है खाली कर दिए, तो इसके बाद जो है ये अध्यक्ष पद से इनके हटने के बाद कौन कांग्रेस का अध्यक्ष रहा यही पूछा जा रहा है। तो उस समय तत्कालीन जो है राजेंद्र प्रसाद को बना दिया गया, तो ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 76 देखते हैं। दीनबंधु मित्र के बंगला नाटक नील दर्पण का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद किसके द्वारा किया गया? ठीक है, ये बंगला नाटक जो नील दर्पण है, तो नील दर्पण के लेखक कौन है? दीनबंधु मित्र। और इसी का अंग्रेजी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया ये आपसे पूछा जा रहा है। ये माइकल जो है मधुसूदन दत्त के द्वारा किया गया, ठीक है। और ये देखेंगे तो नील दर्पण ये आपको नील विद्रोह पर बेस्ड था बुक ये था। आगे देखिए, आर्य समाज के संदर्भ में बताना है कौन सा कथन सही है। पहला देखेंगे यहाँ पे, कर्म को वर्ण के व्यवस्था के आधार पर माना, तो आर्य समाज जो है कर्म को वर्ण के व्यवस्था के आधार पर माना। स्त्री पुरुष समानता पर बल दिया, ये बात सही है। पुराणों की प्रामाणिकता स्वीकार की, पुराणों का जो है प्रामाणिकता इसके द्वारा स्वीकार नहीं किया गया। आर्य समाज जो है वेदों को मानता था, तो ये तो गलत हो गया। अंतरजातीय विवाह को अस्वीकार किया, ये भी गलत हो गया। अंतरजातीय विवाह को इसमें स्वीकार किया गया, तो यहाँ पे तीन चार दोनों गलत हो गया, एक दो सही है केवल। तो ऑप्शन देखिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन जो है बहिष्करणी हितकारिणी सभा के संस्थापक थे? आसान सा क्वेश्चन है आपके लिए। बहिष्करणी जो है हितकारिणी के संस्थापक जो है कौन थे यहाँ पे आपके हो जाएंगे अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर। यहाँ पे क्या हो जाएगा उत्तर ए। आगे देखें, निम्नलिखित में से किसे मार्च 1925 में केंद्रीय सभा का अध्यक्ष निर्वाचित किया गया? ठीक है, केंद्रीय सभा का अध्यक्ष जो है किसे निर्वाचित किया गया, ये आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, पैरेलली में आप आंसर जरूर करते रहेंगे। ठीक है, देखिए ये कौन थे आपको, विट्ठल भाई पटेल थे। आगे देखें, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री की स्थापना निम्नलिखित में से किस स्थान पर की? देखिए फ्रांसीसी की बात हो रही है, ये लोग अपना पहला कंपनी कहाँ लगाए थे? ठीक है, तो ये पहला कंपनी लगाए थे सूरत में। कब लगाए थे? सोलह सौ अड़सठ में। कंपनी लोग का बना सोलह सौ चौंसठ में। ठीक है, मंत्री वहाँ के थे कालबर्ट, उन्हीं के प्रयासों से लुई चौदहवें के समय में कंपनी बना था फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी, और ये अपना पहला फैक्ट्री सोलह सौ अड़सठ में सूरत में लगाया। चलिए आगे बढ़ते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दमन के उद्देश्य से ब्रिटिश सरकार के द्वारा कनिंघम सर्कुलर जारी किया गया। ये निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रभावित था? कनिंघम सर्कुलर, ठीक है, तो ये आपको असम के क्षेत्र में आपको प्रभावित था। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 82। लेक्चर को जो है आप अधिक से अधिक बच्चे में जरूर शेयर करेंगे। यहाँ पे आपके लिए बिल्कुल जो है बहुत अच्छे से बिल्कुल प्रॉपर मैनर में जो है काम किया जाएगा। तो जितने नए बच्चे होंगे जो पढ़ने वाले होंगे उनको भी लेक्चर आप जरूर शेयर करेंगे। उनके लिए जो है बिल्कुल जीरो लेवल से यहाँ से शुरुआत किया जाएगा। और चैनल को जो है सब्सक्राइब भी ज़रूर आप कर लेंगे। जो भी पढ़ने वाले बच्चे हैं और यदि कोई भी आपको मटेरियल वगैरह चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जो है यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, सूची वन को सूची दो से आपको सुमिलित करना है। एक तरफ गुरु है, एक तरफ उनका योगदान है। देखें तो इसमें देखेंगे तो पहला है यहाँ पे गुरु अंगद देव, इनका क्या योगदान था? ये गुरुमुखी लिपि का विकास इन्हीं के द्वारा किया गया था। तो ए का तो एक हो गया, ठीक है, ऑप्शन देखें ए का एक, ठीक है, तो यहाँ पे तो बी और आपका डी ऐसे ही चला गया। अब देखिए गुरु रामदास तो अमृतसर मंदिर का स्थापना, तो ए का एक हो गया, नहीं ए का दो हो गया और बी का क्या हो गया एक। इसके बाद अर्जुन देव, इनके द्वारा जो है आपको आदि ग्रंथ का संकलन और गुरु हरगोविंद सैन्य कला का प्रशिक्षण, तो दो एक तीन चार। देखिए ऑप्शन यहाँ पे क्या है, ठीक है, मैं यहाँ पर गलत टिक कर दिया था, ऑप्शन बी हो जाएगा दो एक तीन चार। ठीक है, आगे देखें, निम्नलिखित में से कौन से अंग्रेज के विरुद्ध फ्रांसीसी असफलता के कारण थे? देखिए लास्ट में भारत में दो शक्तियां ही बच गई थी, अंग्रेज और फ्रांसीसी, और इसमें फ्रांसीसी की हार हुई और अंग्रेज यहाँ पे स्टेबल हो गए। तो इनकी असफलता का कारण पूछा जा रहा है। देखिए सबसे पहले तो ये फ्रांसीसी कंपनी सरकारी कंपनी थी, ठीक है, और इसमें आदेश लेने में, टाइम वहाँ से आने में, ठीक है, डिसीजन जो है इसका क्विक नहीं होता था, ठीक है, ये सबसे बड़ा कारण था। यहाँ पे देखते हैं कौन कौन सा कारण बन सकता है। पहला लिखा है ब्रिटिश नौसैनिक सर्वोच्चता, ठीक है, तो ये सर्वोच्चता था उनमें। फ्रांसीसी सरकार का असहयोग था, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी आपको पता ही है, ब्रिटिश कंपनी जो है वो इंडिपेंडेंट थी और इसमें फ्रांसीसी सरकार का इनका सहयोग उतना नहीं मिल पा रहा था। अंग्रेजों का बंगाल पर अधिकार हो गया था, जिससे अंग्रेज मजबूत हो गए थे, उनको रेवेन्यू वगैरह मिलने लगा था, ठीक है। ब्रिटिश सेनापतियों की कुशलता, ये भी बात सही है, उनके सेनापति कुशल भी थे, ठीक है। यहाँ पे बाद में देखेंगे तो यहाँ पे फ्रांसीसी सेनापति भी कमज़ोर कमज़ोर आए तो उनका डिसीजन अच्छा नहीं रहा, तो ये सारा ही सही हो जाएगा। यहाँ पे आप एक दो तीन चार कर सकते हैं। आगे देखें, ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा मद्रास में स्थापित किलों को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, मद्रास में जो किला स्थापित किया उसे किस नाम से जानते हैं पूछा जा रहा है। चार ऑप्शन है, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। इसका सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, फोर्ट सेंट जॉर्ज, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखें, अगला है निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत कंपनी के जो है व्यापारिक एकाधिकार को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया? ठीक है, तो ये भी आपको काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है, पूछ रहा है। देखिए तो व्यापारिक एक अधिकार को पूर्णतः बात किया जा रहा है। अगर पूछता कि व्यापारिक एक अधिकार को समाप्त किया गया तो अठारह सौ तेरह आपको चार्टर एक्ट बन जाता, बट यहाँ पूर्णतः की बात हो रही है, यानी अब भारत में केवल ईस्ट इंडिया कंपनी व्यापार नहीं करेगी, और भी कंपनी यहाँ पे आके व्यापार कर सकती है। और ये था आपको अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट, ठीक है, अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं एटी सिक्स। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किस गांधीवादी नेता ने कालीकट से पेन्नार तक नमक यात्रा की थी? अब देखिए सविनय अवज्ञा जो आंदोलन हुआ था आपका, तो उसमें जो है पूरे भारत में इसका प्रभाव रहा था। तो इसी में आपसे पूछा जा रहा है कालीकट से पेन्नार तक नमक यात्रा किसके द्वारा किया गया? ये किया गया था आपको के केलप्पम के द्वारा, ठीक है। बारह मार्च जो है उन्नीस सौ तीस को साबरमती आश्रम से जो है गांधी जी अपने अठहत्तर समर्थकों के साथ क्या हुए, वहाँ से पद यात्रा शुरू किए थे और चौबीस दिन की यात्रा के बाद दो सौ चालीस किलोमीटर पैदल यात्रा करके पाँच अप्रैल को जो है ये पहुँचे थे। और छः अप्रैल को क्या किए थे, समुद्र तट पर नमक बना के और नमक कानून को तोड़े थे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सी। आगे देखें, निम्नलिखित में से किस युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को पराजित करके भारतीय व्यापार से बाहर कर दिया? यानी पूरी तरह से, जैसे युद्ध तो पहले से इन लोगों का चलते रहा था, लेकिन डचों का सफाया हो गया किस युद्ध से? बिल्कुल ही आसान सा क्वेश्चन है। ये था आपको बेदरा का युद्ध, और ये कब हुआ था? सत्रह सौ उनसठ में, ठीक है। तो सत्रह सौ उनसठ में जो है बिल्कुल यहाँ से उनका बोरिया बिस्तर बन गया डचों का। आगे देखिए, आगे है वर्ष 1940 में प्रस्तुत अगस्त प्रस्ताव निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान नहीं था? अगस्त प्रस्ताव जो था उसमें कौन सी बात नहीं थी, यही आपको बताना है। देखिए पहला यहाँ पे दिया गया है युद्ध सलाहकार परिषद का गठन, युद्ध के बाद संविधान निर्मात्री संस्था का गठन, अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का गठन, वायसराय की कार्यकारिणी में भारतीय सदस्यों की संख्या में वृद्धि। तो कौन सा नहीं था? देखिए तो भारत के लिए जो है डोमिनियन स्टेट की बात की गई थी, ठीक है, इसमें, और बोला गया था कि भारतीयों की जो है सम्मिलित युद्ध सलाहकार परिषद की हम स्थापना करेंगे, ठीक है। तो ये पहला बात तो सही है। भारत युद्ध के बाद जो है संविधान निर्माती संस्था का गठन करेंगे, ये भी बात था इसमें। अंतरिम जो है राष्ट्रीय सरकार का गठन, ये इसमें बात नहीं रखा गया था, और ये बात रखा गया था कि भारतीय सदस्यों की संख्या में वृद्धि करेंगे, वाइसराय की जो कार्यकारिणी थी उसमें हम लोग वृद्धि करेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका आंसर, ध्यान देंगे क्या हो जाएगा, नहीं था तो ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखिए, अगला है आपको गांधी जी के नेतृत्व में प्रारंभ किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह में दूसरे सत्याग्रही निम्नलिखित में से कौन थे? देखिए दूसरा पूछा हुआ है, पहला नहीं, क्या पूछा रहा है दूसरा। देखिए विनोबा भाई है, नेहरू है, यहाँ पे राजेंद्र प्रसाद हैं और वल्लभ भाई पटेल हैं। तो इसमें दूसरे कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। आगे देखिए सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स का इंडिया एक्ट आया था, इसी के संदर्भ में बताना है, ठीक है। तो कौन सा इसमें आपको सही है बताना है। देखें तो पहला दिया है इसमें बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना की गई, ठीक है, बीओसी की बात सही है। द्वैत शासन प्रणाली आरंभ हुआ, ये भी सही है। मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी को पूर्ण रूप से बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया, ये भी सही है। गवर्नर जनरल तथा कमांडर इन चीफ के पदों को संयुक्त किया गया, ठीक है। तो चौथा स्टेटमेंट जो है आपको ये सही नहीं है, यहाँ पे एक दो तीन ही सही है। देखिए उत्तर हो जाएगा आपका सी। आगे देखिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 91, निर्वाचन आयोग के निम्नलिखित में से किस हिंदी फिल्म अभिनेता को अपना राष्ट्रीय आइकन घोषित किया गया? तो ये भी हम लोग क्वेश्चन ऑलरेडी कर लिए हैं, ठीक है। दृष्टि के पेपर में क्वेश्चन हम लोग किए थे। ये किसको घोषित किया गया है? पंकज त्रिपाठी को, ठीक है, निर्वाचन आयोग का, तो ऑप्शन ही हो जाएगा। अगला है भारत एवं, देखें यहाँ, भारत एवं सिंगापुर के नौसेना के मध्य संपन्न होने वाला वार्षिक संयुक्त अभ्यास सिमबैक्स के उनतीसवें संस्करण का आयोजन किस स्थान पर किया गया? ठीक है, तो ये सिमबैक्स किसके किसके बीच हुआ, इसका भी शायद चर्चा हुआ था यहाँ पे, तो ये आपको हुआ था विशाखापट्टनम में, ठीक है। आगे देखें, नेक्स्ट है तराई हाथी अभयारण्य के संदर्भ में बताना है कौन सा कथन आपको सही है। ठीक है, देखिए पहला दिखा यह उत्तर प्रदेश के दूसरा हाथी अभयारण्य है, इसमें पीलीभीत और दुधवा बाघ अभयारण्य के क्षेत्र भी शामिल किए गए हैं। तो ये आपको पूछा जा रहा है कि इसमें तराई हाथी रिजर्व के बारे में, टी ई आर के बारे में पूछा जा रहा है। पहला सही है, दूसरा हाथी रिजर्व है, और पीलीभीत और दुधवा बाघ अभयारण्य भी शामिल किया गया, दोनों सही है, ऑप्शन हो जाएगा सी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 94, हाल ही में रिजर्व बैंक द्वारा निम्नलिखित में से किस एडवांस सुपरवाइजरी मॉनिटरिंग सिस्टम का शुरुआत किया गया है? ये भी हम लोग डिस्कशन ऑलरेडी कर चुके हैं। ये किसका शुरुआत किया गया था? दक्ष। आगे देखें, निम्नलिखित में से किस राज्य ने फुटबॉल की संस्कृति को बढ़ावा देने के उद्देश्य से फुटबॉल फॉर ऑल पहल की शुरुआत की है? किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये भी आप सभी को पता होगा, ये उड़ीसा सरकार के द्वारा किया गया है। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 96, निम्नलिखित में से किस महान विभूति के जन्म दिवस को प्रत्येक वर्ष विश्व छात्र दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये कौन थे? ए पी जे अब्दुल कलाम थे। ठीक है, ए पी जे अब्दुल कलाम थे। 15 अक्टूबर को जो है विश्व छात्र दिवस आपको प्रतिवर्ष मनाया जाता है। अगला है आपको 97, हाल ही में संपन्न 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 के लिए निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को जो है सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का पुरस्कार दिया गया? ठीक है, सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी को पुरस्कार किसको दिया गया? हर्षिका रामाचंद्रन को। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 98 देखते हैं। हाल ही में निम्नलिखित में से किसे भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? ये भी पता होगा आपको, काफ़ी टाइम हो गया ये न्यूज़ जो है। तो ये कौन थे आपको? रोजर बिन्नी। और रोजर बिन्नी आपको पता ही है कि ये भारतीय जो है पूर्व क्रिकेटर हैं और ये वर्ल्ड कप जो भारत उन्नीस सौ तिरासी में जीता था उसके भी ये सदस्य रहे थे। हाल ही में निम्नलिखित में से किस शहर को वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड, तो ये भी काफ़ी पुराना क्वेश्चन हो गया, हम लोग इसको भी डिस्कस कर लिया, हैदराबाद को दिया गया था। आगे देखें, हाल ही में महात्मा गांधी के जीवन और उनके संदेशों को समर्पित संग्रहालय का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस देश में किया गया? ठीक है, यही पूछा जा रहा है। ये किया गया आपको कहाँ? अमेरिका में। निम्नलिखित में से किसने भारत छोड़ो आंदोलन को अहिंसक गुरिल्ला युद्ध की भी संज्ञा दी थी? तो ये कौन व्यक्ति थे जो इनको अहिंसक जो है गुरिल्ला युद्ध बताए थे? ये थे आपको नेताजी जो है सुभाष चंद्र बोस। अगला है आपको भारत शासन अधिनियम के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, ध्यान देंगे। 1935 के अंतर्गत हुए प्रांतीय चुनाव में निम्नलिखित में से किस प्रांत में कांग्रेस को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला था? देखिए, जो भारत शासन अधिनियम 1935 के अंतर्गत चुनाव हुआ, इसमें ध्यान देंगे तो कांग्रेस को जो है 5 प्रांतों में तो पूर्ण बहुमत मिल गया था। ठीक है, तो इसमें पूछा है ये कब हुआ था? उन्नीस सौ जो है सैंतीस में चुनाव हुआ था। ठीक है, और इसमें 5 प्रांतों में इसको पूर्ण बहुमत मिला था, मद्रास में मिल गया था। ठीक है, इसके अलावा आपको संयुक्त प्रांत में मिला था, और नेक्स्ट देखेंगे तो मध्य प्रांत में बिहार और उड़ीसा में मिला हुआ था। ये बम्बई में इसको जो है पूर्ण बहुमत नहीं मिला हुआ था, ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे देखें, कांग्रेस ने जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए जो है किसकी अध्यक्षता में एक जांच समिति, अब देखिए जालियांवाला बाग हत्याकांड के लिए एक जो है ब्रिटिश लोग एक जो है बनाए थे और एक जो है ये भारतीय लोगों द्वारा बनाया गया, तो इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? मदन मोहन मालवीय थे। आगे देखें 104, वर्ष 1927 में हुए कांग्रेस के मद्रास अधिवेशन में साइमन कमीशन के बहिष्कार का निर्णय लिया गया। निम्नलिखित में से किन दलों ने कमीशन का समर्थन किया था? अब पता ही है कि जो है साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया था, इसमें कुछ लोग समर्थन भी कर रहे थे। पूछ रहा है कि कौन लोग समर्थन कर रहे थे, तो ये देखिएगा जस्टिस पार्टी, ठीक है, और यूनिस्ट पार्टी, ये लोग जो इसके समर्थन कर रहे थे। तो 3 और 4 हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पे 3 और 4, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन का उद्देश्य था? जो व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन होता है उसका क्या उद्देश्य था आपसे पूछा जा रहा है। देखिए व्यक्तिगत लक्ष्यों की प्राप्ति, तो ऐसा तो बात था नहीं। ब्रिटेन द्वारा भारत को युद्ध में शामिल करने का विरोध, यही आपको क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं 106। अगला है आपको स्वराज पार्टी के गठन निम्नलिखित में से किस उद्देश्य से किया गया? स्वराज पार्टी जो बनाया गया था इसका उद्देश्य क्या था? असहयोग आंदोलन के वापस लेने का विरोध, हिंदू मुसलमान एकता की स्थापना, स्वदेशी का प्रसार, विधानमंडल में प्रवेश करके सरकार को सुसंगत विरोध करना। ठीक है, तो स्वराज पार्टी का यही उद्देश्य था कि विधानमंडल में क्या किया जाए, प्रवेश कर लिया जाए और सरकार का जो है एक विरोध किया जाए सुसंगत तरीके से। तो बिल्कुल डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखें तो कितना था क्वेश्चन नंबर 106। आगे देखते हैं, बेबल योजना के संदर्भ में बताना है आपको कौन सा कथन सही नहीं है, गलत बताना है। ठीक है, देखिए ये कार्यकारिणी का गठन जिसमें सभी सदस्य भारतीय हों, कार्यकारिणी में हिंदू और मुस्लिम के समान प्रतिनिधित्व हो, युद्ध की समाप्ति के बाद नवीन संविधान की संरचना पर विचार, कार्यकारिणी विधानमंडल के प्रति जिम्मेवार नहीं। ठीक है, बेबल प्लान जो था इसी के बारे में पूछा जा रहा है, कौन सा जो है इसमें आपको तो ध्यान देंगे। कार्यकारिणी का गठन जिसमें सभी सदस्य भारतीय हों, ऐसा बात जो है आपको नहीं कहा गया था। ठीक है, तो ये तो गलत हो गया। हिंदू मुसलमान के समान प्रतिनिधित्व की बात की गई थी, युद्ध समाप्ति के बाद नवीन संविधान की संरचना पर विचार का भी बात किया गया था और विधानमंडल में प्रति जो है जिम्मेवार नहीं, तो पहला आपको ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखें, निम्नलिखित में से किस जनजातीय विद्रोह को उलगुलान भी नाम से जाना जाता था? काफ़ी आसान क्वेश्चन पूछा गया है, ये मुंडा विद्रोह को ही उलगुलान विद्रोह के नाम से जाना जाता था। अगला देखें, 1773 में जो है रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत गठित कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट का प्रथम मुख्य न्यायाधीश निम्नलिखित में से कौन था? ठीक है, तो देखिए 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया और इसी के अंतर्गत क्या किया गया, कलकत्ता में जो है सुप्रीम कोर्ट बनाया गया। और ये भी हम लोग बात कर लिए हैं, ये क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है आपका। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सर एलिजा इम्पे। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 110, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है, एक तरफ पुस्तक है एक तरफ लेखक है। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन आपके लिए आसान 8057 पे बेस्ड है। 8057 आप अच्छे से पढ़ेंगे, इजीली कर लेंगे। देखिए यहाँ पे आपको पहला देखेंगे, यहाँ पे है द ग्रेट रिवेलियन, ठीक है, एक ग्रेट रिवेलियन जो है पुस्तक अशोक जो है आपको मेहता का था, तो ये तो गलत हो जाएगा पहला। 8057, ठीक है, 8057 जो है ये सुरेंद्र नाथ सेन का था, ये भी गलत हो गया। तो देखिए ये क्या किया था, ऑप्शन आपको इधर उधर चेंज कर दिया था। तीसरा देखेंगे यहाँ पे तो the Sepoy mutiny and the revolt after 1857, ये किसका था आपको, तो ये आपको मजुमदार का ही था, रमेश चंद्र मजुमदार का था, तो ये तो सही हो जाएगा। First war of Indian independence, तो ये किसके द्वारा, बी डी सावरकर के द्वारा लिखा गया था। तीन चार दोनों सही है, ठीक है, तो यहाँ पर दो युग्म ही सही है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा आपका। आगे देखिए, पावना कृषक विद्रोह के समय निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र ने जमींदारों का पक्ष लिया था? ठीक है, जमींदारों का पक्ष लेने वाला कौन था, तो था आपको अमृत बाजार पत्रिका। आगे देखें, स्वतंत्रता के समय हैदराबाद रियासत में जनसंख्या के आधार पर दूसरा सबसे बड़ा भाषाई समूह निम्नलिखित में से कौन सा था? देखिए स्वतंत्रता के समय हैदराबाद की बात हो रही है, जनसंख्या के आधार पर दूसरा सबसे बड़ा भाषाई समूह, ठीक है, ये कौन था आपको, तो ये था मराठी, ठीक है, मराठी थे, तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला देखें, निम्नलिखित में से किस विद्रोह का उल्लेख बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में किया है? किस विद्रोह का उल्लेख इनके द्वारा किया गया? सन्यासी विद्रोह, ऑप्शन सी हो जाएगा। लिटन के जो है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के से बचने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र अंग्रेजी साप्ताहिक में परिवर्तित हो गया? अब वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया तो उस समय जो है अंग्रेजी पेपर को छोड़ के सारे पे प्रतिबंध लगाने के जो है कड़ा कानून था, तो इसमें कौन साप्ताहिक पत्रिका था जो अंग्रेजी भाषा में परिवर्तित हो गया, अंग्रेजी साप्ताहिक में, यही आपसे पूछा जा रहा है। ये कौन था? अमृत बाजार पत्रिका था। आगे देखें, अब लिटन जो है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लेके आए, रिपन भी जो क्या किए थे इसको समाप्त किए थे। आगे देखें, निम्नलिखित कृषक विद्रोहों को उनके कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है और कूट का प्रयोग करके सही उत्तर। अब आपको यहाँ पे ईयर याद होना चाहिए तो आप आंसर इजीली कर लेंगे। देखिए यहाँ पे नील जो है विद्रोह की बात करें तो अठारह सौ उनसठ साठ में था नील विद्रोह, अठारह सौ आपको उनसठ साठ। इसके अलावा ध्यान देंगे यहाँ पे तो पावना जो है विद्रोह देखेंगे तो ये आपको तिहत्तर से लगभग छिहत्तर तक चला था, तो इसके बाद हो जाएगा ये ये तिहत्तर से अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर। इसके बाद मोपला का विद्रोह, मोपला आपको उन्नीस सौ बीस इक्कीस में हुआ था, उन्नीस सौ बीस इक्कीस। इसके बाद है दक्कन का विद्रोह, तो ये सबसे बाद अठारह सौ चौहत्तर पचहत्तर, अठारह सौ चौहत्तर पचहत्तर। तो देखिए बाद सबसे बाद में तो ये नहीं होगा, सबसे बाद तो मोपला ही होगा। तो चूंकि यहाँ पे व्यवस्थित करना है तो देखिए क्या हो जाएगा, सबसे बाद मोपला है तो तीन हो गया, इससे पहले दक्कन का है, ठीक है, इससे पहले क्या है पावना, और उससे पहले नील। एक दो चार तीन ऑप्शन देखें, एक दो चार तीन ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। आगे देखें, अगला है क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन योजना 1946 का सदस्य नहीं था? ठीक है, कैबिनेट मिशन में कौन जो है सदस्य नहीं थे, ये सिंपल क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो स्टीफर्ड क्रिप्स बिल्कुल थे, अलेक्जेंडर और लॉरेंस। यहाँ पे सर एच एस विलियमसन ये जो है आपको नहीं थे। ठीक है, तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। आगे देखें, अगला क्वेश्चन है, एक तरफ संस्था और एक तरफ संस्थापक है। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान देंगे, इसमें क्या बताना है, कौन सुमेलित नहीं है, गलत बताना है। देव समाज, ठीक है, ये शिव नारायण अग्निहोत्री संस्थापक थे। सेवा सदन वी एम मलाबारी, समाज सेवा संघ, ठीक है, समाज सेवा संघ जो है ये महादेव गोविंद रानाडे का दिया है और यही गलत हो गया, ये नारायण मल्हार जोशी का था। भारतीय सेवक समाज ये गोपाल कृष्ण गोखले का ही था, तो यहाँ पे सही आपको बताना था। समाज सेवा संघ याद रखेंगे किसका था, नारायण जो है मल्हार जोशी का था। ठीक है, तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, 117 का सी। आगे देखिए, भगवती चरण बोहरा द्वारा लिखित क्रांतिकारी दस्तावेज बम का दर्शन ये किस उद्देश्य से लिखा गया था, ये पूछा जा रहा है। ठीक है, किस उद्देश्य से लिखा, सरकार की दमनात्मक कार्रवाई का विरोध, सांप्रदायिक राजनीति का, गांधी जी द्वारा क्रांतिकारी गतिविधियों की आलोचना का प्रत्युत्तर, यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन के बाद प्रशासनिक परिवर्तन के संदर्भ में देखिए अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह हुआ और उसके बाद भारत में क्या चेंज किया गया। ठीक है, तो आपको पता ही है कि वो क्राउन के हाथों में शासन चला गया, तो कौन कौन सा डिसीजन लिया गया यही आपको बताना है। देखिए, पहला है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की नियुक्ति की गई, ये बात जो है सही है। रजवाड़ों के विलय की नीति को परित्याग, अब कोई रजवाड़े का विलय नहीं किया जाएगा, ये भी सही है। रूढ़िवादी वर्गों का विरोध, ठीक है, इसमें ये ऐसा कोई बात नहीं रखा गया था। भारतीय सैनिक की तुलना में यूरोपियों का अनुपात बढ़ाया गया, चूँकि सिपाही भी इसमें काफ़ी पार्टिसिपेट किए थे इस विद्रोह में, तो ये भी किया गया था। तो 1 2 4 ऑप्शन देखिए, 1 2 4 ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखें, आगे है क्वेश्चन नंबर ये 119 हो गया। ठीक है, 120 देखते हैं। निम्नलिखित में से पूछा है किस कारण से मुस्लिम लीग ने क्रिप्स मिशन के प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। ठीक है, क्रिप्स मिशन का जो प्रस्ताव को मुस्लिम लीग द्वारा अस्वीकार कर दिया गया, इसका कारण क्या था? तो देखिए, पाकिस्तान की मांग को जो है अस्वीकार कर दिया गया था क्रिप्स मिशन में, और इस बात से जो है मुस्लिम लीग नाराज होकर और ये अस्वीकार कर दिए थे। ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 121 देखते हैं। देखिए, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत अंतरिम मंत्रिमंडल के संदर्भ में बताना है। देखिए, कैबिनेट मिशन सदस्य हो गया, विभाग हो गया, किनको कौन सा विभाग दिया गया, ये भी क्वेश्चन रिपीटेड जो है बहुत बार पूछा गया है। पहला देखिए, अच्छा इसमें बताना है कौन सा सही सुमेलित है। बलदेव सिंह पहला है रक्षा मंत्री, रक्षा विभाग दिया गया था, सही है। जगजीवन राम संचार इनको नहीं, इनको क्या दिया गया था, श्रम दिया गया था, तो ये तो गलत हो गया। राजेंद्र प्रसाद खाद्य और कृषि दिया गया था, और अब्दुल रब नश्तर, तो अब्दुल नश्तर को ये स्वास्थ्य नहीं दिया गया था। ठीक है, ये आपको गजनफर अली खां को जो है स्वास्थ्य दिया गया था। तो ये आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो केवल दो युग्म सही है, तो यहाँ पे एक और तीन सही है, युग्म नहीं बताना है, एक तीन सही है, तो ऑप्शन ए आपका हो जाएगा। आगे देखें, निम्नलिखित में से कौन अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष था? आसान सा क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। कौन थे? लाला लाजपत राय थे, ठीक है, लाला लाजपत राय थे। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 123 क्या पूछा जा रहा है इसमें, निम्नलिखित में से किस कारखाने अधिनियम ने सात वर्ष से कम आयु के बच्चों के नियोजन पर प्रतिबंध लगा दिए थे? ठीक है, कौन सा कारखाना अधिनियम आया था? तो देखिए लॉर्ड रिपन जो है इसके लिए मिल मजदूरों में अवस्था को उनको सुधारने के लिए क्या किए थे, कारखाना अधिनियम लेके आए थे। और इसमें क्या किए थे वो, सात वर्ष से कम आयु के बच्चों को जो है कारखाना में प्रतिबंध लगाए थे। तो ये जो अधिनियम कौन सा था यही पूछा जा रहा है। तो ये अठारह सौ आपको इक्यासी का अधिनियम था, इसी में ऐसा बात लिखा गया था कि सात वर्ष से कम आयु के बच्चे जो है कारखाना में नहीं जाएंगे, ठीक है। आगे देखिए, सर सैयद अहमद खां के कार्यों के संदर्भ में बताना है निम्नलिखित में कौन सा सही है, ठीक है, सर सैयद अहमद खां के बारे में देखिए इसमें क्या दिया गया है, कौन सा सही है। अच्छा ठीक है, सही बताना है। देखिए पहला देखिए, पाश्चात्य शिक्षा का समर्थन वो करते थे, ये बात सही है। देशभक्त एसोसिएशन का स्थापना भी, तहजीब उल अखलाक का प्रकाशक भी थे वो, इस्लाम में मौजूद कुरीतियों को दूर करने का प्रयास भी किए थे। तो ये सारा ही स्टेटमेंट सही है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 125 देखते हैं। देखिए क्या पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा 1878 में गठित राजमुंद्री सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन का उद्देश्य था? तो इसका उद्देश्य क्या था आपसे यही पूछा जा रहा है। इसका उद्देश्य था विधवा पुनर्विवाह का समर्थन, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा। आगे देखें, वेलेजली की सहायक संधि के बारे में बताना है कौन सा सही है, ठीक है। देखिए तो पहला दिया है यहाँ पे, संधि करने वाले राज्य में ब्रिटिश सेना के तैनात किया जाना, तो ये बिल्कुल था, जिसे भी संधि होता था ब्रिटिश सेना वहाँ पर रहेगी, सुरक्षा के नाम पर उनको रखा जाता था। दूसरा, सेना का व्यय संबंधित राज्य द्वारा वहन, ये जिस राज्य में भी रखा जाएगा वही राज्य क्या करेगा, सेना का खर्च देगा, ये भी बात था। संधि करने वाले राज्य अपने आंतरिक और बाह्य निर्णय के लिए स्वतंत्र थे, ये गलत है। जो भी संधि करते थे वो आंतरिक और बाह्य निर्णय अपना नहीं ले सकते थे, ये अंग्रेजों के हाथ में होता था, तो ये गलत हो गया। संबंधित राज्यों को किसी अन्य राज्यों से समझौते के लिए ब्रिटिश सत्ता की अनुमति आवश्यकता थी, ये भी बात सही है। तो वेलेजली के सहायक संधि में सारा बातें थी। एक दो तीन हो जाएगा, ऑप्शन देखें यहाँ पे एक दो सॉरी एक दो चार हो जाएगा, ऑप्शन सी। आगे देखें अगला है, निम्नलिखित में से किस आयोग ने इंटरमीडिएट परीक्षाओं के संचालन हेतु माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के गठन का सुझाव प्रस्तुत किया था, ये पूछा है। ठीक है, तो इंटरमीडिएट के लिए माध्यमिक शिक्षा के लिए कौन बात किया था, ये सैडलर आयोग आपको बात किया था। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 128, निम्नलिखित में से जो है किसे भारत से अलग पाकिस्तान की परिकल्पना का जन्मदाता माना जाता है? ठीक है, तो ये जन्मदाता किसको माना जाता है, चौधरी रहमत अली का। इन्हीं के मन में ये विचार ख्याल आया था, ये शब्द इन्हीं की उत्पत्ति है। आगे देखें अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में बताना है, ये केंद्र और एक तरफ दमन करता। देखिए तो इसका दमन कौन किया, ये भी क्वेश्चन जो है ऐसा पूछा जाता है एग्जाम में आपको। देखिए तो झांसी का दमन ह्यूरोज के द्वारा किया गया, बात सही है। इलाहाबाद में कर्नल नील, लखनऊ में कैंपबेल और जगदीशपुर में विंसेंट आयर, ये सारा ही सही है। यहाँ क्या हो जाएगा, सभी चार युग्म। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 131, भारत छोड़ो आंदोलन के समय गांधी जी के नेता, गांधीवादी नेता चित्तू पांडे के नेतृत्व में पहली समानांतर जो है सरकार कहाँ बनाई गई थी? उस समय देखिए भारत छोड़ो आंदोलन काफ़ी व्यापक इसका प्रभाव रहा था और समानांतर जो है सरकारें गठन की गई थी। तो ये जो है कहाँ की गई थी ये पूछा जा रहा है, तो ये आपको गठन की गई थी यहाँ पे बलिया में। खैर सरकार ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाई थी। अगला देखें, दुर्भिक्ष के संदर्भ में सुझाव प्रस्तुत करने के लिए जेम्स लायल आयोग का गठन निम्नलिखित में से किस वायसराय के कार्यकाल में किया गया था? ठीक है, यही पूछा जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन है आपके लिए। तो ये जो है आपको लॉर्ड एल्गिन जो है द्वितीय थे, लॉर्ड एल्गिन द्वितीय इन्हीं के समय किया गया था। आगे देखें, निम्नलिखित में से किस ब्राह्मणवादी संगठन ने वाइकोम सत्याग्रह का समर्थन किया था? तो ये समर्थन करने वाले जो कौन थे यहाँ पे, ये थे योगक्षेम सभा। आगे देखें, अगला है, निम्नलिखित में से कौन भारत में राष्ट्रवादी आर्थिक विचारधारा के विकास में संबंधित नहीं है? ठीक है, बता रहा है कि कौन इसमें नहीं है, बताना है किसमें राष्ट्रवादी आर्थिक विचारधारा का समर्थक नहीं था। तो ध्यान देंगे, रमेश चंद्र दत्त ये थे, रानाडे भी थे, नौरोजी, ये सारे लोग जो समर्थक थे। यहाँ पे सुरेंद्र नाथ बनर्जी आपका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखें, पुस्तक है एक तरफ लेखक है, ठीक है, ध्यान देंगे। तो ये पुस्तक जो है किसके द्वारा लिखा गया है आपसे पूछा जा रहा है। अच्छा, यहाँ पूछा जा रहा है कितने युग में सही सुमेलित है। The Indian struggle ये सुभाष चंद्र बोस के द्वारा लिखा गया था। इंग्लैंड डेप्ट टू इंडिया लाला लाजपत राय, ये भी सही है। इंडिया डिवाइडेड ये Rajendra Prasad. New lamps for old ये जो है अरविंद घोष के द्वारा लिखा गया था, बिपिन चंद्र पाल नहीं होगा, ये गलत हो गया। तो तीन युग में सही है, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 135।
लेक्चर को जो है बिल्कुल आप अधिक से अधिक बच्चे, जो भी पढ़ने वाले बच्चे हैं उनमें शेयर जरूर करेंगे, चाहे वो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी वो करते हों। देखिए, साइमन कमीशन की घोषणा के पश्चात निम्नलिखित में से किसने भारतीय को एक ऐसी संविधान बनाने की चुनौती दी जो सभी वर्गों को स्वीकार हो गया? ठीक है, चुनौती देने वाले व्यक्ति कौन है? संविधान खैर ये लोग बना के दिखा भी दिए। ये कौन थे आपको? लॉर्ड बर्केन हेड। आगे देखिए, अगला निम्नलिखित वायसराय को भारत के उनके कार्यकाल के अनुसार आपको व्यवस्थित करना है। ठीक है, अब आपको पता होना चाहिए कि कौन पहले आए, उनके बाद कौन है। आपको यदि ईयर याद है तो बहुत अच्छा बात है, नहीं याद है तो थोड़ा सा मुश्किल होगा। देखिए यहाँ पे है चार्ल्स मैटकाफ, ठीक है, मैटकाफ जो है पैंतीस छत्तीस में। उसके बाद ऑकलैंड की बात करेंगे तो ये अठारह सौ छत्तीस से बयालीस तक रहे थे, तो एक हो गया, फिर दो, और इनके बाद आपको एलन बोरो आए थे बयालीस से लेकर चौवालीस तक, तो ये तीन हो जाएंगे, और लॉर्ड हार्डिंग इनके बाद, तो एक दो तीन चार यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आगे देखें, नेहरू रिपोर्ट में प्रस्तुत सुझावों में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं था बताना है। ठीक है, नेहरू रिपोर्ट में इनमें कौन सा बात नहीं रखा गया था। देखिए, जो नेहरू रिपोर्ट बना था तो उसमें डोमिनियन स्टेट का बात तो रखा गया था, बिल्कुल ही सही है। वयस्क मताधिकार भी था, मौलिक अधिकारों की प्रतिपादन भी था, पृथक निर्वाचक मंडल की बात उसमें नहीं रखी गई थी। ठीक है, नेहरू रिपोर्ट में जो है संघ बनाने का स्वतंत्रता था, वयस्क का मौलिक अधिकार के बारे में भी बात की गई थी। ठीक है, डोमिनियन स्टेट का जो है बात किया गया था। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किसने राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी? तो ये राजा की उपाधि देने वाले कौन थे आपको? अकबर द्वितीय थे। आगे देखें, निम्नलिखित में से कौन जो है मुस्लिम लीग के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष थे? मुस्लिम लीग के जो है पूछा जा रहा है, मुस्लिम लीग के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे आपको यहाँ पे वकार उल मुल्क मुश्ताक हुसैन। ठीक है, इन्हीं की अध्यक्षता में हुआ था। संस्थापक और अध्यक्ष जो है ये सलीमुल्लाह खान थे, लेकिन प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता इन्हीं के द्वारा किया गया था। आगे देखें, क्वेश्चन नंबर 140 देखते हैं। ये एक तरफ प्रांत है और एक तरफ प्रधानमंत्री है। ठीक है, देखिए, अच्छा बताना है कितने जो है सही सुमेलित हैं। यहाँ पहला देखिए, उड़ीसा के हरे कृष्ण महताब थे, ये सही है, उड़ीसा में जो है हरे कृष्ण महताब ही थे। अच्छा, इसके बाद देखिए, मध्य प्रांत में बीजी खेर, बॉम्बे में एन बी खेर, मद्रास में मद्रास में राजगोपालचारी थे, ये सही है। ये आपको उल्टा कर दिया है दो तीन, ठीक है, तो दो तीन क्या हो गया यहाँ पर, ये ऐसे होना चाहिए, तो एक दो एक चार सही है, यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 141। इसमें क्या है, गुजरात में आयोजित जो है छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में उत्तर प्रदेश के कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? उत्तर प्रदेश को जो है कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है इसमें, तो इसको स्थान यहाँ पे उत्तर प्रदेश से स्पेशल करंट अफेयर हो गया। और ये क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, इसलिए यहाँ पे उत्तर प्रदेश करंट अफेयर का सेशन हम आपको लेके आएंगे। नेक्स्ट डे आपको शाम को मिलेगा, ये आपको सुबह में लेक्चर मिलेगा, इसका ऑप्शन ए हो जाएगा।
कौन सा आठवां स्थान इसको प्राप्त हुआ था? आगे देखिए, स्वच्छ जो है सर्वेक्षण रिपोर्ट जो 2022 में 10 लाख से अधिक आबादी वाले जिले में उत्तर प्रदेश के किस जिलों को सर्वोच्च, ये उत्तर प्रदेश का कौन जिलों को जो है सर्वोच्च स्थान मिला? ये किसको मिला था आपको? गाजियाबाद को। लेकिन पूरे भारत में आपको पता ही है इंदौर जो है शीर्ष पे रहा है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस वर्ष 2022 के लिए बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार से किसे जो है 2022 में आपको बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ठीक है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो ये जो है डॉक्टर माधव हाडा को जो है सम्मानित किया गया बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार से। इनकी कृति जो है पंचरंग चोला पहन सखी रे के लिए। ठीक है, आगे देखिए, द टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में बताना है किस विश्वविद्यालय को सर्वोच्च स्थान जो है दिया गया है। ठीक है, तो ये जो है ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय को दिया गया है। जब भारत का भी इसमें जो है आपको आई I S जो है, आई आई सी जो है, आई I S जो है बेंगलोर, इसको शामिल किया गया है। ठीक है, खैर इसका रैंक इसमें काफ़ी पीछे है, यहाँ पे नंबर वन पूछ रहा था, क्वेश्चन नंबर 145 देखते हैं। आगे देखें, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कल्याणकारी उपायों के अंतर्गत आसरा पेंशन योजना जो है आरंभ किया है? ठीक है, आसरा पेंशन योजना आरंभ करने वाला है आपको तेलंगाना सरकार। ठीक है, आगे देखिए, इसमें जो है सामाजिक सुरक्षा पेंशन जो है प्रदान किया जाएगा, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे देखें एक सौ छियालीस, अक्टूबर 2022 में निम्नलिखित में से किस हवाई अड्डे ने अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं के लिए स्वयं को पूर्णतः हरित स्रोतों पर आश्रित कर लिया? ठीक है, तो ये कौन सा हवाई अड्डा है जो हरित स्रोत पर जो है अपने आप को आश्रित कर लिया है? तो ये आपका हो जाएगा छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मुंबई। भारत की जो है मेज़बानी आयोजित फीफा महिला विश्व कप अंडर 17 खिताब निम्नलिखित में से किस देश जो भारत मेजबानी किया था महिला विश्व कप का, इसमें कौन देश जीता, यही आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, तो इसमें स्पेन जो है जीता। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन आईसीसी द्वारा सितंबर 2022 के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ चुनी जाने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर थी? तो सितंबर 2022 का पूछा जा रहा है, हर एक महीने एक जो है पुरुष और एक महिला क्रिकेटर को चुना जाता है। तो आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा हरमनप्रीत कौर, हरमनप्रीत जो है कौर थी। आगे देखें, अगला है भारत द्वारा सूर्य के अध्ययन हेतु प्रक्षेपित किए जाने वाले आदित्य एल वन मिशन निम्नलिखित में से किसे प्रधान वैज्ञानिक नियुक्त किया गया है? इस मिशन के लिए किसको जो है प्रधान वैज्ञानिक नियुक्त किया गया है, ये पूछा जा रहा है। ठीक है, तो ये नियुक्त किया गया है आपको डॉक्टर शंकर सुब्रमण्यन को। और अगला है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के अयोध्या जनपद में स्टैचू ऑफ डिग्निटी का अनावरण किया गया, ये किसकी प्रतिमा है? स्टैचू ऑफ डिग्निटी, तो ये आपको प्रतिमा है राम, रामानुजाचार्य की। ठीक है, तो आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग सारा क्वेश्चन कंप्लीट किए। ठीक है, अपना फीडबैक और कमेंट कोई होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। ठीक है, और लेक्चर को जो है अधिक से अधिक बच्चों में जरूर शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करेंगे। चलिए अगले हम लोग टेस्ट सीरीज में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।